मैं आरंभ करता हूं अपनी पुस्तक से। यह पुस्तक बहुत छोटी भी नहीं है, बहुत बड़ी भी नहीं है, लगभग 300 पृष्ठों की पुस्तक है। एक इसके सामने चुनौती यह थी कि हमें सात राज्यों का वर्णन करना था इसमें, मुख्य रूप से असम पर मैं पहले लिख चुका था। अब मैं ब्यौरेवार ढंग से बताऊंगा कि क्यों पुस्तक थोड़ी सी बड़ी लग रही है, जबकि फिर भी पूर्वोत्तर का जो सर्वांश है वो नहीं आ पाया है इसमें, क्योंकि अपने आप में बहुत ही जटिल और कठिन क्षेत्र है वह। हर क्षेत्र की अपनी अपनी विशेषता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि जो पहले तो ईसावाद शब्द पर मैं थोड़ा सा स्पष्टीकरण देना चाहूंगा। आपने भी अभी अपनी बातचीत में कहा इब्राहिम धर्मों, तो मैं यह मानता हूं कि धर्म केवल हमारे पास है या धर्म केवल वह है जो सनातन है। किसी व्यक्ति विशेष ने किसी समय विशेष में किसी कारणवश किसी वस्तु का निर्माण करता है, वह धर्म नहीं हो सकता। तो वो उन लोगों ने स्वयं कहा है कि वो मजहब है या रिलीजन है। धर्म न तो बनता है न मिटता है, शाश्वत है, तभी सनातन है। और हम सौभाग्यशाली हैं कि वह हम उसके पोषक हैं, या एक हिसाब से कहिए कि हम वहीं जन्म लिए हुए हैं, तो हम उसी धर्म को धारण किए हुए आपके सामने हैं। तो इसलिए यहां पर आप देखेंगे कि जो पश्चिमी विद्वान कहें या कुटिल विद्वान कहें, उन, उन्होंने क्या किया कि भारत में जो चार मुख्य रूप से धर्म हमारे हैं जिनका जन्म भारत में हुआ है, उन पर एक बार आप दृष्टि दौड़ाइए। हम सामान्य भाषा में हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख कहते हैं। इन चारों के नाम के आगे जब कोई विदेशी विद्वान वर्णन करता है तो वह कहता है Hinduism, बुद्धिज्म, जैनिज्म और सिखिज्म, यानी कि इज्म अवश्य लगाता है। हिंदी में उसे हम वाद कहते हैं, वाद अवश्य लगाता है। लेकिन जब बात आती है क्रिश्चियनिटी की तो क्राइस्टिज्म नहीं कहता। जब बात आती है इस्लाम की तो इस्लामिज्म नहीं कहता।
तो ये दोहरा मापदंड क्यों है? इसका एक कारण यह है कि रिलीजन, यदि आप धर्म की परिभाषा देखेंगे तो धर्म बहुत व्यापक शब्द है, उसका आयाम बहुत बड़ा है, तो उसका एक छोटा सा हिस्सा रिलीजन है, क्योंकि रिलीजन उपासना करते हुए किसी मध्यस्थ के द्वारा ईश्वर तक पहुंचने की विधि रिलीजन है। लेकिन धर्म इससे बहुत व्यापक है, क्योंकि धर्म सामाजिक भी है, राजनैतिक भी है, जैसे राजधर्म कहते हैं, रहने वाले स्थान को भी हमारे यहाँ के लोगों ने धर्मशाला कहा है, तो आप इसकी व्यापकता से परिचित होंगे। तो अब आप देखिए कि धर्म का यदि बहुत ही सूक्ष्म एक हिस्सा कहिए कि रिलीजन है, तो पश्चिमी लोग आपको रिलीजन के समकक्ष भी मानने को तैयार नहीं है। तो वो आपको क्या मानते हैं? वो कहते हैं हिंदूवाद, जैनवाद, बौद्धवाद, अगर हिंदी में उसका अनुवाद करें तो। यानी आप एक वाद हैं, किसी एक व्यक्ति की विचारधारा हो या दो व्यक्ति की विचारधारा हो, जबकि सच्चाई ठीक इसके उल्टा है। उल्टा क्या है कि ईसा के नाम पर जो विचारधारा है वो ईसावाद है, मोहम्मद के नाम पर जो विचारधारा है वो मोहम्मदवाद है। तो उन्होंने स्वयं को मोहम्मदवाद नहीं कहा, ईसावाद नहीं कहा, और हमें वाद में घसीट कर हमें अपना अवमूल्यन कर दिया। तो इसका एक ईसावाद के माध्यम से दोहरा मेरा वह उद्देश्य है कि उनको प्रत्युत्तर देना और दूसरा सही अर्थ में उनको बताना कि वो वाद के अतिरिक्त कुछ नहीं है। इसलिए मैंने बहुत सोच विचार करके गहन अध्ययन के बाद इस शीर्षक को रखा और ईसावाद ही कहना मुझे बहुत उपयुक्त लगता है। अब बात पुस्तक पर, तो पुस्तक में ग्यारह अध्याय हैं। इसकी जो, इस पुस्तक का जो महत्व है उस पर मैं प्रकाश डालूं कि भारतवर्ष में मैंने कोई और पुस्तक नहीं देखी, आ, कोई और विचार कहीं से नहीं सुना कि हमारे देश में जो ईसावाद है वह सचमुच कब शुरू हुआ, आ, कब उसका विस्तार हुआ और आज वो किस स्वरूप में हमारे समक्ष है। तो मैं आपको जानकारी दूं कि जो ईसाई हमारे देश में रहते हैं उनमें जो लेखक हैं उनकी मान्यता यह है कि ईसा मसीह के जन्म के बाद, यानी कि उनके जीवन काल में ही कोई उनका चेला था जो केरल के तट पर आ गया और उनका मानना है कि तभी कुछ ईसाई हो गए थे। तो वो बराबर आप देखेंगे सभी लेखों में वो हमेशा लिखते हैं कि हम 2000 साल से भारत में हैं, और ईसाई इस बात को दृढ़ता से मानते हैं कि अब हम इतने पुराने हो गए हैं, इतने पुराने हो गए हैं कि हम भारतीय हो गए हैं।
तो 2000 वर्ष से हैं वो, उनके यानी उनका कहना यह है कि यूरोप में जितने पुराने होंगे वो उतने पुराने भारत में हैं। लेकिन मैं इसको सिरे से खारिज करता हूं, इसमें कोई तथ्य नहीं है। पहली बात तो यह है कि जो व्यक्ति आया उसके बारे में हमारे पास कोई सटीक जानकारी नहीं है कि जिस व्यक्ति के बारे में कहा गया कि वो आया, वो आया कि नहीं आया। दूसरी बात यह है कि जो व्यक्ति आया और यदि मान लीजिए संख्या में 10, 20, 25, 50 लोगों को उसने ईसाई बनाया भी होगा केरल में, तो वह संख्या वैसी ही रह गई और वह संख्या रही लगभग 15वीं शताब्दी तक यथावत, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसलिए कि हमारे शास्त्रों में या कहीं किसी पुस्तक में, कहीं किसी लेख में उनका कहीं कोई उल्लेख नहीं है, क्योंकि उस समय उनका फैलना भी बहुत कठिन था। तो अब शुरुआत जो होती है ईसाइयों के विस्तार की, वो होती है गोवा से, क्योंकि गोवा पर आक्रमण होता है और उसको जीता जाता है 1510 में, और जो व्यक्ति वहां का स्थानीय गवर्नर बनता है उसका नाम है अल्बुकर्क। तो 1510 से वो इतना घोर अत्याचार करते हैं ईसाई गोवा में कि कहा जाता है कि विश्व में जो अनेक स्थानों पर जो घोरतम अत्याचार ईसाइयों ने किया होगा उनमें से एक गोवा में हुआ है। और उस अत्याचार के बाद वो वहां से फैलना शुरू करते हैं, लेकिन अभी तटीय क्षेत्रों में ही, जैसे गोवा है, दमन है, दीव है, आ, केरल में कालीकट है, तो संख्या भी अधिक उनकी होती नहीं है। इस बीच में क्या होता है कि 1540 में, यह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण वर्ष है, 1540 में जो तत्कालीन पोप है, पोप के अधीन एक समाज का गठन होता है जिसका नाम है यीशु समाज। यह हमको बहुत कुछ बताता है। इससे यह भी पता चलता है कि उस यीशु समाज की स्थापना से पहले मतांतरण की प्रक्रिया कोई बहुत तेज नहीं थी, न उसके विषय में कोई सोच थी यूरोप में। ये पहली बार 1540 में ये बात होती है। और 1540 में पोप कहता है कि अपने स्पेन और पुर्तगाल उस समय के जो हैं अधिक शक्ति है, सक्रिय शक्ति कह सकते हैं, क्योंकि वो समुद्र में जा रहे हैं, नाव है उनके पास, तो उनको पोप का आदेश है कि तुम दुनिया में जाओ, जितनी जगह जमीन स्थान जीत सकते हो जीत लो, और जीतने के बाद शर्त यह है कि वहां के स्थानीय लोगों को तुमको ईसाई बनाना है। तो ये एक हिसाब से पोप ने एक पट्टा दिया कहिए, या एक अधिकार दिया, एक कहिए कि उसको जैसे कहते हैं ना, मतलब आपको लाइसेंस देना, उसको लाइसेंस दिया कि तुमको अधिकृत किया जा रहा है कि तुम वहां जाओ, स्थान को जीतो, वह तुम्हारा स्थान हो जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि तुमको वहां के लोगों को ईसाई बनाना है।
तो यह यूरोप के पोप की सोची समझी नीति थी, जिस नीति के तहत गोवा में पुर्तगालियों ने आक्रमण किया, वहां के स्थानीय लोगों को ईसाई बनाया। अब घटना यह घटती है कि 1556 में हमारे यहां जलालुद्दीन नाम का आदमी राजा बनता है आगरा में, जिसको अकबर कहते हैं। तो जलालुद्दीन जो है उसका संपर्क 1570 में पहली बार कुछ ईसाइयों से होता है जो गोवा में रहते हैं, और संपर्क होता है सूरत में। इसके बाद यह हमारे लिए बड़ा रोचक प्रसंग है कि 1580 में, क्योंकि उससे पहले ही जलालुद्दीन ने उन लोगों को पत्र लिखा, ईसाइयों को, गोवा के ईसाइयों को, कि हम आपसे निवेदन करते हैं कि आप हमारे यहाँ जितने आपके बड़े बड़े जानकार लोग हैं बाइबल के या ईसाई मत के, उनको हमारे दरबार में भेजिए ताकि मुझे वो बताएं कि ये ईसाइयत क्या है, ईसावाद क्या है, और मैं समझ सकूं। और यदि मैं समझ गया तो कहने की आवश्यकता नहीं थी कि मैं आगे ईसाई बन सकता हूं। यह उसका अभिप्राय था। 1580 ईस्वी में तीन पादरी गोवा से चलते हैं और फतेहपुर सिकरी जलालुद्दीन के दरबार में पहुंच जाते हैं। इसके बाद से आपको आश्चर्य होगा जान के कि अकबर की मृत्यु जो 605 में होती है, उस समय तक लगातार परिवर्तित होते हुए पादरी, मतलब एक एक टीम आई, दूसरी गई, दूसरी आई, तीसरी गई, इस तरीके से अकबर के इर्द गिर्द, अकबर के आसपास तीन चार, और उस समय के बहुत बड़े बड़े पादरी, पढ़े लिखे पादरी, वो जलालुद्दीन को घेरे रहते हैं लगातार। अब समय जोड़िए, मतलब हुआ कि 25 वर्ष तक जलालुद्दीन को ईसाइयों ने घेरा हुआ था। यह वह समय है जब वो बार बार ईसाई अपनी तरफ से कुछ मांग करते हैं और उनकी आशा यह है कि जलालुद्दीन आज या कल ईसाई बन जाएगा और उसी के साथ साथ जो इसका राजपाट में जितने लोग हैं वो सारे भी ईसाई बन जाएंगे। जलालुद्दीन जो है वह ईसाई बनता नहीं है, लेकिन वो कभी मना भी नहीं करता सीधे सीधे कि हम नहीं बनेंगे। वो हर समय कभी समय का बहाना करता है, कभी समय नहीं है, अभी बात नहीं है, अभी ये नहीं है, वो नहीं है, कभी कभी कुछ तर्क उतर्क करेगा कि बाइबल में ये लिखा हुआ वो लिखा हुआ है, लेकिन अंततोगत्वा वो बनता नहीं है। लेकिन न बन करके भी उसने हमारे देश की सबसे पहले सर्वाधिक क्षति कर दी सांस्कृतिक तौर पर, धार्मिक तौर पर, जो मैंने इस पुस्तक में लिखा है। यह मेरी पुस्तक का पहला अध्याय है। मैंने लिखा है कि जलालुद्दीन का दरबार ईसावाद की प्रयोगशाला, क्योंकि अकबर से ईसाइयों ने एक फरमान जारी करवाया। इस फरमान की कथा आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फरमान में ईसाइयों ने एक प्रस्ताव दिया अकबर को कि हम यहाँ के लोगों को ईसाई बनाते हैं, वो आसानी से बनते नहीं हैं, वो बहुत कष्ट देते हैं हमको, हमारी बात तक नहीं सुनते। अकबर ने कहा कि ठीक है, हम एक फरमान जारी करते हैं। तो फरमान जारी करने के लिए आप स्वयं विद्वान हैं, आप लोग आप जानते हैं कि कोई भी राजा होगा उसको जब कुछ लिख के दिया जाएगा जो फरमान बनेगा तो उस पर राजा की सहमति आएगी। तो सबसे पहले उसका कोई ड्राफ्ट बनाएगा जो पढ़ा लिखा आदमी होगा उसके दरबार में। इसका जो इस फरमान का जो ड्राफ्ट था वो ईसाइयों ने स्वयं तैयार किया। ये कितने घोर आश्चर्य की बात है। और अकबर के दरबार में जो बहुतेरे जो लोग थे, इतने पढ़े लिखे लोग थे, इन सब लोगों को यह बहुत अपमानजनक लगी बात कि क्यों ईसाई जो है फरमान का जो ड्राफ्ट है वो तैयार करेंगे। लेकिन अंततोगत्वा हुआ यह कि अकबर की देखिए व्यवस्था, जिसको मैंने कहा है कि अकबर इतना कमजोर था पुर्तगालियों के सामने कि उसने उस प्रस्ताव को उसी रूप में माना जैसा कि उसको दिया गया था ईसाइयों के द्वारा। मैं वो सुनाना चाहता हूं कि वो फरमान क्या है। ये फरमान 1602 में जारी किया गया। इसमें लिखा था कि हजरत बादशाह की रियाया यह जान लें कि वो बिना रोक टोक के ईसाई बनने के लिए आजाद हैं। मैं आपको बताऊं, इस तरह का फरमान जलालुद्दीन अकबर के बाद या उसके पहले किसी हिंदू, किसी मुसलमान, किसी भी राजा ने ऐसा फरमान नहीं दिया था। यदि आप शब्द पर ध्यान दें तो इसमें लिखा है बेरोक टोक ईसाई बनने के लिए आजाद है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि मेरा भाई यदि ईसाई बन रहा हो तो मैं उससे पूछूंगा भी नहीं कि तुम क्यों बन रहे हो या तुमको क्या मिलने वाला है। तो मैं मानता हूं कि यह जलालुद्दीन की बहुत बड़ी पराजय थी और उसने यह फरमान जारी करवाया ईसाइयों के कहने मात्र पर नहीं, बल्कि ईसाइयों के लिखे पर समझिए उसने हस्ताक्षर किया। इतना बड़ा घोर अपमानजनक काम किया। दूसरा, उसके बाद जो और भी एक संगीन अपराध उसने किया वह यह था कि जहां पर ईसाई उस समय अधिक संख्या में थे, पश्चिमी गुजरात के पश्चिमी तट पे, खंभात जिसको हम कहते हैं, तो खंभात का क्षेत्र है, वहां ईसाई तो थे लेकिन चर्च नहीं था, वहां गिरजाघर नहीं था। उन्होंने मांग की जलालुद्दीन से कि आप इसके लिए भी फरमान जारी कीजिए। इस फरमान को देखिए, यह फरमान भी निकाला गया जिसमें कहा गया कि खंभात में ईसाई बेरोक टोक गिरजाघर बना सकें, इस बात का फरमान जारी किया जाता है। अब आप इसका निहितार्थ समझिए। यह जो फरमान है, उस समय एक इस्लामी राज्य में यह नियम होता है कि किसी दूसरे मजहब, धर्म, संप्रदाय का जो पूजा घर है वो बनाया नहीं जा सकता। इसलिए हिंदू मंदिर जो तोड़े गए, चाहे गजनबी के समय तोड़े गए हों या बाद में तोड़े गए हों, उनका पुनर्निर्माण नहीं हो सकता, मरम्मत नहीं हो सकती और कोई आश्चर्य नहीं है कि हमारे उत्तर भारत में कोई मंदिर नहीं बन पाए उसके बाद। यहां तक कि जलालुद्दीन अकबर के युग में भी नहीं बनाए गए। कुछ जैन मुनियों के बारे में कहा जाता है कि अकबर उनसे बहुत प्रभावित थे, वे उन, उन्हें भी यह सुविधा नहीं दी गई। अब आप देखिए, एक इस्लामी राज्य है तथाकथित, वह हिंदुओं जो कि बहुसंख्यक हैं उनको मंदिर बनाने की अनुमति नहीं है। जैन जिनसे वो बहुत लाभान्वित होता है या प्रभावित होता है उनको मंदिर बनाने की अनुमति नहीं है, लेकिन ईसाइयों को खंभात में चर्च बनाने की अनुमति दी गई। यह भी अकबर के राज में हुआ। तो मेरी जो इस पुस्तक का मैं ये मानता हूं कि एक, एक ये दूसरे तरह का मैंने एक दृष्टिकोण लिया, ये दिखाने की कोशिश की कि कैसे जलालुद्दीन के समय ईसाइयों को बहुत सारे, जिसको कहते हैं अनाधिकार, अधिकार नहीं अनाधिकार दिए गए, और जिसके बाद से उनका मनोबल ऊंचा हुआ, उठता गया। और कोई आश्चर्य नहीं कि बाद में आप देखते हैं उन्नीसवीं शताब्दी वगैरह में पहले तो डच वगैरह आए, डेनमार्क वगैरह के लोग आए जो ईसाई मिशनरी लेके आए, और 1813 में जो ब्रिटिश पार्लियामेंट था उसने चार्टर दिया, पास किया, और हमारे यहाँ जो है अंग्रेज ईसाई मिशनरी आने लगे। तो ये एक मैंने तारतम्य जोड़ा है जलालुद्दीन के राजकाज से, जो दृष्टि मुझे कहीं और दिखी नहीं थी, कहीं और इस तरह का आकलन नहीं दिखा था, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैंने ये पहला अध्याय इसमें डाला। दूसरा अध्याय जो इस इस पुस्तक का है वह भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। हम में से अधिकतर लोग जो आज की जो शिक्षा प्रणाली है और जो पुस्तकें हमें पढ़ाई जाती हैं उनमें आप देखेंगे विशेषकर जो वामपंथी इतिहासकार हैं वो इस बात पर बहुत बल देते हैं। जब अठारह सौ सत्तावन की महाक्रांति कहिए या महासमर का वर्णन आता है तो वो हमेशा आपको कहेंगे कि इसमें आर्थिक दृष्टिकोण था, कुछ सांस्कृतिक दृष्टिकोण था, अनेक कारण उसके गिनाते हैं।
लेकिन जो अब नई पुस्तकें आ रही हैं और नए कारण आ रहे हैं, उनमें मैं आपको बताऊं सबसे रोचक प्रसंग क्या है कि अठारह सौ अठारह सत्तावन का जो महासमर है उसका सर्वप्रथम प्रधान कारण जो है वह है धार्मिक रक्षा। हमारा धर्म, हम उसकी रक्षा कर सकें, इसके लिए जो हमारे देश के हमारे पूर्वज लाखों की संख्या में कट मर गए, यह अपने आप में मैं मानता हूं कि ये बहुत बड़ा योगदान है हमारे पूर्वजों का। वह वैसा ही योगदान है जैसे हमारी माताओं ने कभी जौहर करके अपनी अपना बलिदान दिया था या उसके पहले वो लड़े थे, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन को समझना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो मैंने दूसरा अध्याय उसी पर दिया है, दो चार बातें मैं बताऊंगा तो श्रोता बहुत को, को बड़ा अच्छा लगेगा। अब जैसे देखिए कि जब अठारह सौ सत्तावन से थोड़ा सा पहले अगर आप जाएंगे तो एक व्यक्ति आता है जिसका नाम है जेनिंग्स। ये जेनिंग्स जो है दिल्ली में पादरी है और ये बात बात में कहता है कि हमको तो पूरे भारत को ईसाई बना देना है, ठीक है, पूरे भारत को हमें ईसाई बना देना है। और इसी तरीके से दूसरा व्यक्ति आता है एडमंड्स, तीसरा व्यक्ति आता है उसका नाम है चार्ल्स ग्रांट। इस तरह से एक के बाद एक, एक के बाद एक लोग आने लगते हैं और इनके लिए हमेशा यही बात कहना है कि भाई यहाँ यहाँ तो अशिष्ट लोग हैं, निरक्षर लोग हैं, असभ्य लोग हैं, इनको कितनी जल्दी कितनी शीघ्रता से हम इनको सुसंस्कृत बना दें, सभ्य बना दें। और उसके बनाने का एक ही तरीका है कि आप ईसावाद को स्वीकार कर लें, ईसाई बन जाएं। तो इसमें जो बहुत ही महत्वपूर्ण बात हमारे लिए जानने की यह है कि जब ये सारी बातें चल रही थी तो लोगों में आक्रोश होना स्वाभाविक था। और यहां पर एक एक और भी अच्छी बात यह हो गई कि मुसलमान भी उतने ही भयभीत थे जितने हिंदू, क्योंकि मुसलमान को भी लगता था कि भाई इनका एकमात्र उद्देश्य है सबको ईसाई बना देना। और आरंभ में उन्होंने हिंदू मुसलमानों में अधिक अंतर नहीं किया, उन्हें लगता था कि ये संभवतः दोनों ही लोग जो हैं हमारे पीछे पीछे आ जाएंगे तुरंत। अब देखिए होता क्या, जब विद्रोह हुआ तो पहली बात तो ये हमें जाननी चाहिए कि वो कितना भीषण, कितनी भीषण क्रांति थी। कोई व्यक्ति अपने आप में आत्मोत्सर्ग नहीं करना चाहता आसानी से, लेकिन वहां पर आत्मोत्सर्ग का कुछ ऐसा कहिए कि उत्साह था कि मेरे पास एक आंकड़ा है कि एक लाख उनचालीस हजार सिपाही थे बंगाल आर्मी में। एक लाख उनचालीस हजार या मोटे तौर पे कहिए एक लाख चालीस हजार, इनमें से सात हजार सात सौ छियानवे या कहिए कि सात हजार आठ सौ लोगों को छोड़ करके शेष सभी सिपाहियों ने उस क्रांति में अपनी आहुति दे दी। आप सोचिए कितनी बड़ी संख्या थी और कितना इन्होंने युद्ध किया हो। मुसलमान के साइड से आप, आपको अच्छा लगेगा जान के कि जो लिखित दस्तावेज है हमारे पास में, जैसे बहादुर शाह जफर का, बेगम हजरत महल का, उनका भी जो दस्तावेज है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है और वो हमेशा हिंदू को साथ रखते हैं, कहते हैं कि वह हिंदू मुसलमानों का जो धर्म मजहब है इसकी समाप्ति एकमात्र उद्देश्य है ईसाइयों का, इसलिए ये युद्ध करते हैं। और सबसे बड़ा जो प्रमाण है जो हमारे इतिहासकार भूल जाते हैं और उनकी तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं, वह है अठारह सौ अट्ठावन नवंबर महीने की बात है, जब यह पूरा पूरी क्रांति कहिए कि इसको इसकी ज्वाला को बुझा दिया जाता है तो होता क्या है। यहां पर थोड़ा सा मैं एक गहन बात कहना चाहूंगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो हमें स्वतंत्रता मिली है, मैं मानता हूं कई अर्थों में उससे भी महत्वपूर्ण सफलता या स्वतंत्रता हमें मिली थी अठारह सौ अट्ठावन में, जिसका प्रमाण मैं आपके समक्ष रख रहा हूं। नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में गवर्नर जनरल और भारत के प्रथम ब्रिटिश वायसराय कैनिंग द्वारा पढ़ा गया उनकी रानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र देखिए। इसमें पहला वाक्य देखिए, यह हमारी विजयश्री है और बहुत कम लोग इस बात पर ध्यान देते हैं। हम घोषणा करते हैं, रानी विक्टोरिया कह रही है, हम घोषणा करते हैं कि अपनी प्रजा पर धर्म और रिलीजन संबंधी किसी भी मत तथा विश्वास को थोपने का कोई भी प्रयास हम नहीं करेंगे। यह हमारी इतनी बड़ी विजयश्री है जिससे हमारा माथा ऊंचा होता है। हमारे पूर्वजों ने जो आप बलिदान दिया वो वैसे व्यर्थ नहीं गया। आगे लिखा है और स्पष्टीकरण देखिए, और हम ऐसा करने का अपना कोई भी अधिकार नहीं मानते। ये साफ साफ ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के कहिए कि उसकी तरफ से या उसका जो सिरमौर है रानी विक्टोरिया की तरफ से ये लिखित दस्तावेज है जिसको पढ़कर सार्वजनिक रूप से सुनाया गया इलाहाबाद में। आगे कहती हैं, हम घोषणा करते हैं कि यह हमारा शाही निर्णय है और यह निर्णय घोषित करते हुए हमें प्रसन्नता है कि अपनी प्रजा के तथा भारत के राजाओं के धार्मिक विश्वासों, नियमों और परंपराओं पर हम किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करेंगे, उनको किसी भी तरह छेड़ेंगे नहीं और तर्क आदि के द्वारा भी किसी प्रकार उनकी आस्थाओं को विचलित करने का कोई प्रयास नहीं करेंगे। हम लोग भूल जाते हैं, अक्सर हम लोग कहते हैं और जो तथाकथित बौद्धिक हैं वो मानते हैं कि अंग्रेजों ने हमें एक राष्ट्र या एक नेशन बना दिया।
सच्चाई ये है कि जब वो जा रहे थे तो भारत को तीन हिस्सों में बांट दिया, और उस समय जब जा रहे थे तब भी 500 साढ़े पांच सौ रियासतों को ऐसे ही छोड़ा था। तो संख्या अगर गिनिए तो पौने छह सौ हिस्से तो हमारे तब थे जब उन्नीस सौ सैंतालीस में वो जा रहे थे हमारे यहाँ से। किसको एक किया था ये अपने आप में विवादास्पद विषय है। लेकिन सच्चाई एक और भी है, यह हम भूल जाते हैं, अपनी परतंत्रता को मानते मानते हम अभ्यस्त हो गए हैं कि भारत पूरी तरह परतंत्र नहीं था जब अंग्रेज हमारे यहाँ रह रहे थे तो, क्योंकि भौगोलिक क्षेत्र आधा और जनसंख्या आधी भारतीय राजाओं के अधीन थे, और उन भारतीय राजाओं के आसपास जो उनका राज्य क्षेत्र था उसमें सारी भारतीय परंपराएं और सारी शिक्षा दीक्षा अक्षुण्ण तरीके से चल रही थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक। आप जहां बैठे हैं वहां बड़ौदा के आप राजा को ले लीजिए, किसी और राजा को ले लीजिए, त्रावणकोर को ले लीजिए, छोटे मोटे राजा को ले लीजिए, सब जगह जो शिक्षा दीक्षा थी उस पर कोई जोर जबरदस्ती अंग्रेजों का नहीं था। यह हम भूल जाते हैं, हम हर समय परतंत्र मानते हैं देश को, परतंत्र नहीं था हमारा देश पचास प्रतिशत उस समय भी जब वो अंग्रेज यहां थे। और इसकी स्वीकारोक्ति यह घोषणा है अठारह सौ अट्ठावन की विक्टोरिया की। हमारी पुस्तक के लिए प्रासंगिक विषय यह है कि यह अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन का जो कांड है, कहिए घटना है महासमर की, इसके बाद ईसाइयों को समझ में आ जाता है कि जो हमारा मुख्य भाग है देश का, उसमें हम धर्म मतांतरण नहीं कर पाएंगे। यहां मतांतरण करना बहुत कठिन है, न तो हिंदुओं को कर पाएंगे न मुसलमानों को कर पाएंगे। इसलिए ये फटाक से बोरिया बस्तर उठा उठाते हैं, निर्णय लेते हैं और ये चले जाते हैं जंगलों और पहाड़ों पर। और तभी इन्होंने पूर्वोत्तर भारत का वर्णन कर वर्ण कर लिया, क्योंकि इनको लगता है कि पूर्वोत्तर जो है बहुत ही सुरक्षित जगह है जहां हम बड़े आराम से मतांतरण करेंगे बिना रोक टोक के, बिना किसी परेशानी के। तो यह मैंने सूत्र जोड़ा है अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन का जो हमारा महासमर है उससे, और फिर आपको पूर्वोत्तर की यात्रा से। तो यहां से उनकी पूर्वोत्तर की यात्रा शुरू होती है। जैसा कि सामान्य तौर पे आपको पता होगा कि जो मिजोरम का क्षेत्र है, नागालैंड का क्षेत्र है, इन क्षेत्रों को अंग्रेजों ने जीता। और मेरे इस पुस्तक में दो अध्याय मैंने समर्पित किए हैं मेघालय पर, क्योंकि मेघालय जो राज्य है उस राज्य के विषय में मैं आपको बताना चाहूंगा कि उसी को मैंने माना है कि यह पूर्वोत्तर के जो ईसावाद है उसका द्वार है, मुख्य द्वार है। कि यदि आप पूर्वोत्तर जाएं तो असम से सटा हुआ मेघालय है और वहां से आगे बढ़ेंगे तभी अन्य राज्यों की तरफ जाएंगे आप, इसलिए वो मुहाने पर है मेघालय। तो उसी मेघालय पर आप मानिए कि ईसावादियों का पहला आक्रमण वहीं होता है।
1840 के दशक में एक दो लोग पहुंचते हैं और धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ती है। फिर वहां पे विद्यालय खुलते हैं, कॉलेज खुलते हैं, और विद्यालय, कॉलेज और अस्पताल, ये जो स्थान है आप जानते हैं मतांतरण के लिए सबसे उर्वर भूमि कही जाती है। और पूर्वोत्तर में, यहाँ पर मैंने अपनी पुस्तक में कई बार उल्लेख किया है कि पूर्वोत्तर के जो लोग थे वो स्वयं कहते थे कि यदि मेरा बेटा किसी भी ईसाई विद्यालय में चला गया तो हमें सौ प्रतिशत मालूम है, पक्का है कि जब तक वो निकलेगा तब तक वो ईसाई हो चुका होगा। और एक बड़ी ही दुखद कथा है कि एक आ, किसी विदेश के ही विद्वान हैं जो वहां बैठे हुए हैं मेघालय के एक हिस्से में, उन्होंने गणना की उस गांव में, तो उस गांव में जितने बच्चे गए थे विद्यालय पढ़ने, पूरे गांव में से एक ही बच्चा था जो पढ़ने के बाद कह सका कि वो ईसाई नहीं है। आप सोचिए कि जो मतांतरण है उसकी प्रक्रिया कितनी तीक्ष्ण थी, कितनी तेज थी। और जो मैं बता रहा हूं यह भी छोटी बात है, सबसे बड़ी बात क्या है वो यह है कि इसीलिए आम बोलचाल में, बातचीत में मैं अंग्रेज सरकार नहीं कहता, मैं ईसाइयों की सरकार कहता। जैसे ईसाइयों से पहले मुसलमानों की सरकार थी, तो वैसे हम अंग्रेजों के लिए क्यों कहते हैं कि अंग्रेजों की सरकार थी, ईसाइयों की सरकार थी। उसके काम करने के तौर तरीके सब कुछ ईसाई वाले थे। तो इन ईसाइयों की जो सरकार थी, उस सरकार के समय में एक नियम बना। वो नियम बड़ा रोचक है। वो नियम यह था कि पूर्वोत्तर में ऐसा किया गया कि जो शिक्षा विभाग होता है, जिससे धन जाता है विद्यालय चलाने के लिए, धन सहित शिक्षा विभाग को, यानी बजट सहित शिक्षा विभाग को ईसाई मिशनरियों को दे दिया गया। ये मुझे लगता है संसार में बहुत ही अजीबोगरीब घटना थी पूर्वोत्तर भारत के लिए। जैसे आप कोई काम अपने विश्वविद्यालय का आउटसोर्स करते हैं, वैसे उस समय की ईसाई सरकार ने ईसाइयों को ही यह काम दे दिया, पैसा देके, कि तुम ही विद्यालय चलाओ, तुम ही विद्यालय खोलो और तुम ही पढ़ाओ। जिसको हम लोग अपने गांव में कहते हैं गिद्ध को दे दी मरी की रखवाली। तो वह ऐसा सुनिश्चित किया उस युग में उन्हें ही पढ़ाना है, उन्हें ही शिक्षक रहना है। और सबसे बड़ी बात है कि शिक्षक वो शिक्षक नहीं होते। आप जानते होंगे चर्च का जो विद्यालय होता है उसमें जो शिक्षक होता है वो या तो पादरी होता है या नन होती है। वो चर्च के व्यक्ति होते हैं और चर्च के जो नियम कानून है उनमें बंधे होते हैं और उनको ये बताना होता है। अब यहां पे एक विडंबना देखिए। अब आप कहेंगे कि भाई वो पढ़ा रहे थे तो उससे आपको, आपको क्या परेशानी है?
परेशानी का कारण यह है कि वो पढ़ाते क्या हैं, या आज भी क्या पढ़ाते हैं, या तब क्या पढ़ाते थे। यदि वह यह पढ़ाते कि भारतवर्ष बहुत ही पुराना राष्ट्र है, इसका इतिहास स्वर्णिम रहा है, आर्थिक क्षेत्र में इसने जो प्रगति की अतीत में, वैसी प्रगति आज तक किसी विश्व में धरती धरती पर किसी देश ने नहीं की। यहाँ की शिक्षा व्यवस्था इतनी उत्तम थी कि आपको कोई प्रमाण ही नहीं कि भारत का कोई व्यक्ति बाहर पढ़ने गया हो, बाहर के लोग यहाँ पढ़ने आते थे। ये जो सब सब तरह की बातें हैं, यह बात यदि कोई पादरी अपने किसी छात्र को पढ़ाएगा, वह छात्र कभी ईसाई बनेगा? उसको केवल भारत में छेद ढूंढना है, भारत में कमी ढूंढनी है। इसलिए एक ईसाई का ईसाई बनाने के लिए प्रथम पुनीत कर्तव्य है कि वह यह बताए कि हिंदू धर्म चौपट है, आर्य बाहर से आए थे, इनको कुछ नहीं मालूम था, ये तो पता नहीं पत्थर पूजते हैं, क्या पूजते हैं, दुष्ट को मानते हैं, और यह तुम मानते रहोगे तो निकृष्ट हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। तो यह एक विडंबनापूर्ण स्थिति है किसी ईसाई के लिए इस देश में। एक ईसाई हमारे देश में रहकर हमारे देश की संस्कृति और उसकी सभ्यता, उसकी उपलब्धियों की प्रशंसा कर ही नहीं सकता। यदि करेगा तो वो किसी और को ईसाई कैसे बनाएगा? उसको तो बताना है कि जो पश्चिमी राज्य हैं, पश्चिमी देश हैं, वो किस रूप में अच्छे हैं, क्योंकि वो ईसाई हैं। हमारा देश किस लिए अच्छा नहीं है? क्योंकि हिंदुओं का है। तो यह एक कहिए कि अंतर्निहित विरोधाभास है जो हमें समझना पड़ेगा। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया कि उनको सिर्फ हिंदू विरोधी नहीं बनाया। हिंदू विरोधी बनाने का तात्पर्य होता है भारत विरोधी बनाना। आपको भारत द्रोही बनना पड़ेगा, और उसके प्रचंड प्रमाण मेरी पुस्तक में है। और आपको बड़ा दुख होगा जान करके कि हमारी स्वतंत्रता जो हमारे 15 अगस्त को मिली, आपको 24 घंटे पहले यानी 14 अगस्त 1947 को नागालैंड ने घोषणा कर दी कि वो भारत से अलग है। और इसका दुखद पहलू यह है कि 75 वर्ष बीत जाने पर भी वह आज भी जंगलों में अपनी समानांतर सरकार चला रहे हैं। उनका अपना एक झंडा है और अपने संविधान के लिए भी वो अलग से दावा करते हैं कि उनका अपना अलग संविधान है।
यह घटना नागालैंड की है। जिस नागालैंड को का जो ईसाईकरण हुआ बड़ी तीव्र गति से हुआ, और नागालैंड के जो स्थानीय नेता थे उन लोगों ने मिशनरियों को कहिए कि निमंत्रण दिया कि आप आइए, जल्दी जल्दी इनको ईसाई बनाइए। वो प्रक्रिया क्या है वो विस्तार में मैं अभी नहीं जाना चाहता, क्योंकि राज्यवार मैं बताना चाहता हूं आपको पहले। उसी समय आप चलिए मिजोरम, हमारी स्वतंत्रता मिल गई थी हमें। मिजोरम असम का एक जिला होता था। उसमें क्या हुआ कि उन्नीस सौ उनसठ का समय आया, नहीं हमें स्वतंत्रता से मात्र बारह साल बाद वहां पर एक घटना घटती है जो कहते हैं कि पचास साल बाद या बावन साल बाद एक घटना घटती है जिसका नाम है मौतम। मौतम शब्द का मतलब वहां पर यह होता है कि मिजोरम में, शायद संसार भर में मिजोरम अपने बांस के लिए प्रसिद्ध है। तो बांस की जड़ों में एक तरह के फूल निकलते हैं, बावन साल पचपन साल के बाद एक चक्र है, उसी को मौतम कहा जाता है। और वो जो फूल है उस फूल को चूहे खाते हैं, और चूहों के लिए वो समझिए संसार का सर्वप्रिय आहार है। और उसमें इतनी ताकत है कि खाते ही चूहों की संख्या बहुत बढ़ती है, उसकी प्रजनन क्षमता बढ़ जाती है। फिर उस एरिया में चूहे ही चूहे हो जाते हैं। जब तक बांस में फूल लगे हैं वो फूल खाते हैं, लेकिन संख्या मान लीजिए उनकी तादाद बहुत बढ़ गई तो फिर वो लोगों के घरों में जाते हैं, खेत में जाते हैं और सारी की सारी फसल नष्ट कर देते हैं। घर में भी घुस जाएंगे आपके, जो घर में आपने थोड़ा सा चावल रखा वो उसको भी खत्म कर देंगे। यह मौतम की घटना वहां घटती है उन्नीस सौ उनसठ में, और अकाल पड़ जाता है, भयंकर अकाल पड़ता है। अकाल पड़ने के बाद यह बात होती है कि केंद्र सरकार से अनाज जाएगा। अब अनाज के वितरण में या जैसे भी हो कुछ न कुछ समस्या आती है, और आप समझ सकते हैं उस समय तो और भी विकट स्थिति रही होगी, स्थान है, कम्युनिकेशन है, यातायात है, तरह तरह की सुविधा हुई होगी। तो कुछ लोगों में उसके लिए असंतोष उपजा। उस असंतोष को, चूंकि वो भारत की, अब अच्छा पूर्वोत्तर के जितने राज्य हैं सारे हमारे सीमावर्ती राज्य हैं, सब किसी न किसी देश से जुड़े हुए हैं, इसलिए बहुत ही संवेदनशील राज्य हैं। आप थोड़ा सा इनको कुछ कीजिए म्यांमार भाग जाएंगे, थोड़ा कुछ कीजिए चीन भाग जाएंगे, कोई बांग्लादेश भाग जाएगा, ये सब जुड़े हुए हैं। तो मिजोरम के सामने उदाहरण था नागालैंड का। अब देखिए, एक आंदोलन या एक विद्रोह दूसरे विद्रोह को खाद पानी दे रहा है। नागालैंड वालों ने इनको बताया कि तुम तो भारत से आजाद हो जाओ, अलग हो जाओ।
और यह उन्नीस सौ उनसठ की घटना है जहां से वहां पर हिंसक विद्रोह शुरू हुआ नागालैंड, मिजोरम। और 1 मार्च 1966 को नागालैंड वाले तो जंगल से राज कर रहे थे, इन्होंने आइजॉल में अपने मुख्यालय बनाकर एक हिसाब से भारतीयों को जो भी रहे होंगे उनको निकालकर स्वतंत्र देश की घोषणा कर दी। और उसके बाद से खुला विद्रोह हो गया, हिंसक विद्रोह हो गया, और वो लंबे समय तक, एक हिसाब से देखिए उन्नीस सौ उनसठ से लेकर जो मिजोरम समझौता हुआ है वो उन्नीस सौ छियासी में हुआ राजीव गांधी के समय। इसी तरह का काम मणिपुर में और आपको अन्यत्र भी। तात्पर्य मेरा यह है इस, इसको सुनाने का कि पूरे पूर्वोत्तर में लगभग सौ के आसपास अलग अलग तरह के पृथकतावादी आंदोलन चलते रहे पिछले पचहत्तर सालों से, जिनमें से तीस या कहिए तीन दर्जन कहते हैं कि अति सक्रिय हैं और सारे के सारे हिंसक हैं। लेकिन ये सारे के सारे आप अधिकतर समझ लीजिए इनमें से वो ईसाई हैं। दो इनकी विशेषताएं हैं, एक की सारे के सारे ईसाई हैं और दूसरे सारे के सारे कम्युनिस्ट विचारधारा को मानने वाले हैं, और इसलिए चीन उनके प्रिय हैं। मणिपुर में एक आंदोलनकारी हैं, उनका नाम, उनका, उसका मोटो है, उद्देश्य लिखा हुआ है कि एक दिन पीएलए आएगी और हमको आजाद कर देगी, यानी कि चीन का जो की जो आर्मी है, People's Republican Army, People Liberation Army. तो ये जो ये जो बात मैं कहना चाह रहा हूं ये गूढ़ बात है कि पहले आप किसी व्यक्ति को ईसाई बनाते हैं, उसको उस क्षेत्र से काटते हैं, अपने पूर्वजों से काट देते हैं, अपनी संस्कृति से उखाड़ फेंकते हैं। आज जो ये बड़ी दारुण व्यथा कथा है कि वहां के जो लोग हैं, पहले वो जब जब वो ईसाई नहीं बने थे तो अपने पूर्वजों को पूजते थे, उनको मानते थे, उनके लिए प्रकृति ईश्वर का रूप थी। वहां का नद, वहां की नदी, झरना, तालाब सब कुछ देवता का प्रतीक थे। आज वो नहीं है, वो भावना नहीं है, वो पूर्वज नहीं है। और आपको मैं बताऊं कि कोई भी त्योहार, कोई भी पर्व वहां नहीं बचा है। जो आप जानते हैं पूर्वोत्तर के बारे में, वो नौटंकी के सिवाय कुछ नहीं है। क्योंकि मेरा मानना यह है कि आप कल्पना कीजिए कि मैं हिंदू हूं, सनातनी हूं और दिवाली मनाता हूं। कहने के लिए कोई बौद्धिक अपने विमर्श में कह देगा कि क्या फर्क पड़ता है, आप मुसलमान भी हो जाइए, दिवाली मना लीजिए। तो दिवाली मनाने में मैं पटाखे जला लूंगा मुसलमान होकर के, कुछ दिए भी जला लूंगा, लेकिन क्या मैं लक्ष्मी गणेश की पूजा करूंगा?
क्या मेरी उस पूजा में आस्था होगी? तो धर्म और संस्कृति संपृक्त होते हैं एक दूसरे में। यदि धर्म गया तो संस्कृति भी गई, परंपरा भी गई, भाषा भी गई, आपकी जो स्मृतियां हैं वो नष्ट हो गई, क्योंकि वहां बहुत कुछ लिखित तो था नहीं, कागज पर लिखा नहीं था। और अंग्रेजी के बारे में बताऊं कि सुनियोजित तरीके से उनका एक नारा दिया हुआ है कि जो बच्चा अंग्रेजी पढ़ेगा ईसाई हो जाएगा। और आपको घोर आश्चर्य होगा कि पूर्वोत्तर के जितने राज्यों के मैं नाम ले रहा हूं, सब में जो भाषाएं हैं उन भाषाओं को ईसाइयों ने ही पहली बार लिपिबद्ध करने का काम किया, और यह जो लिपिबद्धीकरण है वो रोमन है, और उसी से वो हमारे से और दूर हो गए। अब आप एक, एक मेघालय के व्यक्ति खासी का आप स्मरण कीजिए कि कोई खासी कैसा होगा, क्योंकि मैं तो उन क्षेत्रों में गया, घूमा, और मुझे बड़ी वेदना हुई, उनसे सहानुभूति हुई कि वो जो खासी है, बच्चा है, वह पुस्तकें पढ़ रहा है रोमन लिपि में खासी भाषा को। जब तक आप वर्तनी आपकी, आपकी जो लिपि है, या तो देवनागरी हो या बांग्ला हो या असमिया हो, ये नहीं होगी तब तक आप इस देश की मिट्टी से नहीं जुड़ सकते। क्योंकि मैं मानता हूं जल को जल कहने से जो अभिप्राय निकलता है, जो भावना मेरे मानस में आती है, मन में आती है, वह वाटर कहने से कभी नहीं आ सकती, क्योंकि इस शब्द के पीछे शब्द ब्रह्म है। शब्द ही तो सब कुछ है। अगर हमने शब्द छोड़ दिया तो उसके पीछे सब कुछ हमारा मिट जाएगा। आम भाषा में हम बोलते हैं गॉड ये कर देगा, वो कर देगा, बाई गॉड बोलते रहते हैं। कभी सोच के देखिए उस गॉड का क्या अभिप्राय है। बाइबिल में वर्णन है कि कम से कम तीन या चार दर्जन बार बाइबिल में गॉड कहता है कि मैं ईर्ष्यालु हूं। अब बताइए, जब गॉड स्वयं कहता है कि मैं ईर्ष्यालु हूं, मैं उसको ईश्वर का समकक्ष मान सकता हूं? ईर्ष्या जो है मनुष्योचित व्यवहार है, तो वो तो मनुष्य है, सामान्य मनुष्य है, कहां से गॉड हो गया? आगे कहता है गॉड कि मुझे, मैं इतना ईर्ष्यालु हूं कि किसी भी और देवी देवता की मूर्ति, प्रतिमा, चित्र नहीं देख सकता, इसलिए पहले उसको मिटाओ। ईसाइयों ने सारे संसार में प्रतिमाएं तोड़ी, मूर्तियां तोड़ी। यह भी हम लोग शायद कम जानते हैं कि लोग हमेशा कहते हैं कि मुसलमान मूर्तियां तोड़ते हैं। मुसलमान तो ईसाइयों के अनुज हैं, उनके पदचिन्हों पर चलने वाले हैं। पूरे यूरोप के हजारों नहीं, मैं बता रहा हूं लाखों मंदिरों को, मूर्तियों को ईसाइयों ने नष्ट कर दिया, वहां के सारे पुस्तकालय जला डाले। और यह काम शुरू हुआ चौथी शताब्दी में कॉन्स्टेंटाइन के समय में, और यह काम चलता रहा पंद्रहवीं शताब्दी तक।
इस पूरे एक हज़ार वर्ष के युग को अंध युग कहा जाता है यूरोप में। हमारे यहाँ भी जब पुर्तगाली आए थे तो मेरे पुस्तक में वर्णन किया है, एक पादरी था जो जलालुद्दीन के दरबार में भी आया था, उसका नाम था रूडोल्फ। रूडोल्फ जब जलालुद्दीन के दरबार से वापस गोवा गया, वहाँ जाकर गाँव में एक मंदिर को तोड़ रहा था, हिंदू मंदिर को तोड़ रहा था। इस क्रम में क्या हुआ, गाँव वाले आए, उनको बहुत गुस्सा आया, क्रोध आया और उन लोगों ने इस व्यक्ति की यानी रूडोल्फ की हत्या कर दी। तो यह प्रमाण हमारे सामने है कि ये खूब मंदिरों को तोड़ते थे और अठारह सौ सत्तावन का जो हमारी महाक्रांति है, बड़ी क्रांति है, उस समय भी या उसके बाद भी इन्होंने मंदिरों को तोड़ा। ये तो बाद की बात है कि इन्होंने आधुनिकता का चोला जब ओढ़ लिया, इनको लगा कि दुनिया में सर्वाधुनिक यही हैं और ये सभ्यता के प्रतीक हैं, तो इन्होंने यह बताना शुरू कर दिया कि मूर्तियाँ और मंदिर तो मुसलमान तोड़ते हैं, हमने तो नहीं तोड़ा, हमने तो संरक्षित किया, जबकि सच्चाई इसके भी पलट है। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इन्होंने टेंपल एंडाउमेंट एक्ट पास करके दक्षिण भारत के सारे मंदिर ईसाई सरकार ने कब्जा कर लिए, जो आज तक है, और उससे जो धन था चढ़ावे का या जो भी है, सारे धन लूट लिए। तो यह जो धन को लूटने की प्रक्रिया है ईसाइयों की, वो मुसलमानों से बिल्कुल भिन्न नहीं है। जैसे उन्होंने सोमनाथ को लूटा, मथुरा को लूटा, अयोध्या को लूटा, वैसे ही वो उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब तक ईसाई रहे यहाँ पर वो लूटते रहे। तो थोड़ा बहुत अंतर बस वस्त्र का है, आवरण का है कि कोई चमकदार कुर्ता पहनता है, थोड़ा कोई गंदा कुर्ता पहनता है। काम एक ही है, उद्देश्य एक ही है, भारतीय संस्कृति को मिटा देना, नष्ट कर देना। तो ये मेरे इस तरह से अध्याय है पुस्तक में। विशेष एक और बात है पुस्तक को लेकर के कि मैंने ये दिखाने की कोशिश की है कि इतने के बावजूद ईसाई जो है सामने सामने, जिसको मतांतरण कहते हैं, संख्या कहते हैं, उस दृष्टि से जिन दो देशों में सबसे अधिक संघर्ष उनको करना पड़ा है, फिर भी सफलता नहीं मिली है, वह एक देश है भारत और दूसरा देश है जापान। क्योंकि जब भारत में ईसाइयों का आक्रमण हुआ, उसी समकक्ष, उसी के समय समकालीन स्थिति यह है कि जापान में भी उनका हुआ। और कई बार तो जो पादरी आते थे एक दूसरे से जुड़े होते थे, जो जापान जाते हैं। जापान में थोड़े दिनों तक जापानियों को यह समझने में लग गया थोड़ा समय कि ये हैं क्या, कैसे लोग हैं। लेकिन जब उनको यह पता चला कि ईसाइयों ने आदेश दिया है कि जो वहाँ के बौद्ध मंदिर हैं या शिंतो उनके दूसरे धर्म के मंदिर हैं, उनको तोड़ने का आदेश दिया गया, और कुछ तो वहां के लोग थे उन्होंने तोड़ भी डाले अपने मंदिर। तो धीरे धीरे उनको समझ में आने लगा कि ये हमारे लिए वर्ण योग्य धर्म नहीं है, यह तो कुछ और है। और मैं आपको आंकड़ा दूं कि दो आ, साल में, एक तो छह सौ सोलह सौ तेरह में और ऐसे ही उसके बाद सोलह सौ सैंतीस के आसपास दो बार में जापानियों ने एक बार बीस हजार और एक बार सैंतीस हजार ईसाइयों को एक साथ मार के खत्म कर दिया। और आज जापान अपने आप में एक अजीबोगरीब देश है जहां आपको न ईसाई को रहने दिया और न आधुनिक युग में मुसलमान को जाने दिया। तो आप कह सकते हैं कि एक हिसाब से जो उनका धर्म परंपरा जिस तरह से वो जी रहे थे वैसे ही जापान के लोग आज तक जीते हैं। और जापान की, मैं तो अर्थशास्त्र का भी छात्र हूं तो मैंने इस पर टिप्पणी भी की है, ये या क्या संयोग है या इसको क्या कहा जाए कि जापान इतना आगे बढ़ा, इतनी तरक्की की, क्योंकि एक बहुत बड़ा उसमें आपको सफलता यह मिलती है कि आपके समाज में वही मनुष्य कहिए या एक दूसरे से विवाद कहिए, ये उस अनुपात में घट जाते हैं जब एक ही तरह के लोग होते हैं। और दूसरे तरह के लोगों को जापान ने अनुमति नहीं दी अपने देश में, और बड़े ही हिंसक तरीके से, क्रूर तरीके से उनको मौत के घाट उतारा गया। और जो काम किया उन्होंने सोलह सौ तेरह में, उसके बाद में आपको आश्चर्य होगा जान करके कि बीसवीं शताब्दी और इक्कीसवीं शताब्दी में ही दो चार कुछ लोग जो हैं उसके जो ईसाई हैं वो पहली बार पटल पर आए, सामने आए धरातल पर कि हाँ मैं ईसाई हूं। नहीं तो ऐसा भय का माहौल था जापान में कि अगर कोई ईसाई होता भी था तो वो किसी को नहीं बताता था कि वो ईसाई है, वो भूमिगत रहते थे। तो मैंने इस आयाम को का भी वर्णन किया है। उसके बाद में चीन और कोरिया का भी वर्णन किया है कि वहां पर क्या स्थिति है इसकी ईसावाद की। तो इस तरीके से भारत और जापान दो जो दो ऐसे देश हैं जहां संख्या की दृष्टि से कहिए कि ईसावादियों को बड़ी असफलता मिली है, और दोनों जगह कुछ कुछ समानताएं हैं। हमारी समान हमारे लिए महत्वपूर्ण यह है कि हमारी जो प्राचीनता है, हमारी जो संस्कृति है और उसकी गहराई है, मैं हमेशा बोलता हूं कि यह पाताल स्पर्शी है। हमारी जो संस्कृति वो कितनी गहरी है उसे हमें ही नहीं पता, क्योंकि <clears throat> आप जानते होंगे कि विश्व में राष्ट्र जो शब्द है या आप जिसको भारत देश कहते हैं, और हमें ही कहा जाता है कि तुम देश थे नहीं, तुम खंडित खंडित थे। मैं आपको उसमें उदाहरण दूंगा कि हमारे यहाँ जो भी पूजा होती है उसमें हमारे यहाँ पहला श्लोक आता है कि जम्बू द्वीपे भरत खंडे आर्यावर्ते भारतवर्षे, ये इतने नाम आते हैं, इतने नाम हमारे देश के नाम हैं, और ये देश के नाम हजारों नहीं लाखों वर्ष पूर्व हैं।
आप यदि ध्यान देंगे तो जम्बू द्वीप क्या है, फिर भारतवर्ष क्या है, फिर आर्यावर्त क्या है, फिर भारत खंड क्या है। तो ये हम राष्ट्र के रूप में बहुत पुराने थे, जब किसी और देश के लोगों ने ये परिकल्पना भी नहीं की होगी कि राष्ट्र नाम की कोई चीज होती है। तो इसलिए हमारी जो प्राचीन हमारी धरोहर है, हम उसको जानते थे मंत्रों के द्वारा, भजन के द्वारा और अनेक पुस्तकों के द्वारा। इतनी पुस्तकों को नष्ट किया गया, फिर भी हमारे यहाँ बहुत कुछ बच गया। कुछ तो हमारी जीवा पर था, कुछ हमारे ग्रंथों में था, जिसको लेकर के हमें बार बार बताया गया कि हम किसी काम के नहीं हैं, हम बेकार हैं, फिर भी हमारा मन मानने को तैयार नहीं था। और वह जो हमारा विश्वास था, जो आस्था थी, वही हमें यहाँ तक ले आया और हम अपने आप को बचा सके। तो इन सब बातों का उल्लेख हमने अपनी पुस्तक में किया है। और जहां तक आज आप पूर्वोत्तर का मानचित्र देखें तो आपको बड़ा संकट दिखेगा कि मेघालय में चौहत्तर प्रतिशत से अधिक लोग ईसाई हैं और नागालैंड और मिजोरम में लगभग लगभग नब्बे प्रतिशत लोग ईसाई हैं। मणिपुर में जितना भी पहाड़ी या जंगली क्षेत्र है जहां जनजातीय लोग रहते हैं वो ईसाई हो चुके हैं। इसी प्रकार की स्थिति अरुणाचल में भी है। तो ये जितने राज्यों का मैं वर्णन कर रहा हूं, यहां पर बहुत थोड़ा या समझिए कि बहुत मतलब अल्पांश ही हमारे सामने बचा है। बहुत कुछ हम गंवा चुके हैं आ, हर दृष्टिकोण से। इसलिए मैंने अपने अंतिम अध्याय में यह बताने का प्रयास किया है कि हम क्या कर सकते हैं। तो एक तो है शासन शासन के की तरफ से, क्योंकि कुछ बातें वहां बड़ी ही ऐसी हुई हैं जो बहुत गलत काम हुआ है। पहला गलत काम यह है जो सामान्यतः हम लोग जानते नहीं हैं, वह है इनर लाइन परमिट। इन जितने राज्यों के नाम मैं ले रहा हूं जहां ईसाई अधिक रहते हैं, या अंग्रेजों ने व्यवस्था की थी कि वहां शेष भारत का कोई व्यक्ति नहीं जा पाए, इसलिए इसका नाम दिया था इनर लाइन परमिट। आपको यह परमिट लेना पड़ेगा उसी प्रकार से जैसे आप विदेश जाते हैं तो आपको वीजा लेना पड़ता है। तो इनर लाइन परमिट मेरा मानना है जब तक इस, इस इन राज्यों में लागू रहेगा तब तक भारत के ही दूसरे क्षेत्र के जो लोग हैं वे वहां आसानी से नहीं जा पाएंगे। जब तक वो जा ही नहीं पाएंगे तब तक वह क्षेत्र हमारे यहां से पृथक रहेगा, कटा रहेगा और वहां ईसाई जो चाहेंगे करेंगे।
तो अंग्रेजों ने इनर लाइन परमिट बनाया और हमारी स्वतंत्रता के बाद और उसके बाद भाषाई आधार पर जब वहां राज्य बनाए गए तो जो मुख्यमंत्री बने वो ईसाई मुख्यमंत्री बने, मेघालय के, मिजोरम के, नागालैंड के। और इन ईसाई मुख्यमंत्रियों ने आपको, यह घोर आश्चर्य का विषय है कि इतने सारे प्रयासों के बावजूद उन्नीस सौ सैंतालीस अगस्त महीने तक बहुत कुछ हमारे यहां बचा रह गया था, बहुत अधिक संख्या में लोग ईसाई नहीं बन पाए थे। कई कारण हो सकते हैं, उस समय बहुत दुर्गम स्थल था, इतने विद्यालय नहीं थे, हर आदमी पढ़ने नहीं आता था। लेकिन ये जो ईसाई मुख्यमंत्री बने हैं, या आपको 60, 70 और 80 के दशक में, मैं अभी हाल फिलहाल की बात कर रहा हूं, इनका ईसाईकरण सर्वाधिक हुआ है, क्योंकि मुख्यमंत्री ने इसको सरकारी एजेंडा बनाकर, सरकारी काम मान करके, वहां कोई रोक टेक, रोकने टोकने वाला नहीं था। और यह हमारी स्वतंत्र भारत में केंद्र सरकार के रहते और राज्य सरकार के रहते हुआ, क्योंकि आरंभ में असम का हिस्सा होते थे ये सब, तो फिर भी असम के होने के कारण बहुत कुछ लगाम लगी रहती थी। लेकिन जब ये चीज खत्म हो गई, छोटे-छोटे राज्य बन गए, तो इनको खुली छूट दे दी गई कि तुमको जो मर्जी में आए तुम करो, कोई तुमको पूछने वाला नहीं। तो इनर लाइन परमिट से आपने पूरे क्षेत्र को भौगोलिक रूप से शेष भारत से काट दिया। और दुर्भाग्य हमारा यह था कि नागालैंड के साथ जो समझौता किया गया, उस समझौता में बहुत कम लोगों को इस बात का भान है, आभास है कि 370 अनुच्छेद जो कश्मीर के लिए था और जिसको हटाया गया और जिन कारणों से हटाया गया, उससे भी कहीं अधिक खतरनाक और विनाशकारी व्यवस्था नागालैंड के साथ है, जिसका नाम है 371 ए। उस अनुच्छेद के एक ही अगला जो अनुच्छेद है वो है, और इसे जवाहरलाल नेहरू ने संविधान में डाल दिया और उसमें वही सारी बातें हैं जो कश्मीर के लिए थी कि भाई आपको अलग थलग रहना है और कोई कानून जो है हमारे देश का की जो संसद है वो नागालैंड के लिए नहीं बना सकती। इसलिए मैं मानता हूं कि चाहे वो इनर लाइन परमिट हो, नागालैंड के लिए अलग व्यवस्था हो, और फिर आगे चलकर 1986 में मिजोरम का जो समझौता हुआ, उस समझौते में भी यही व्यवस्था कर दी गई कि मिजो संस्कृति, मिजो का धर्म या मिजो की जो रिलीजन है या ईसावाद है, उसको लेकर के भारत की संसद कोई कानून नहीं बनाएगी और न इनर लाइन परमिट को लेकर के कोई कोई कानून बनाएगी तब तक जब तक कि मिजोरम की जो विधानसभा है वो इस बात की अनुमति न दे।
अंतर सिर्फ यह है कि नागालैंड के लिए जो व्यवस्था की गई है वो संविधान में है और जो मिजोरम के लिए व्यवस्था की गई है वो संविधान में नहीं है, वो ऐसे ही लिख के दे दिया गया है। लेकिन फिर भी केंद्र सरकार का वचन है, केंद्र सरकार ने लिख के दिया है, इसलिए उसका महत्व समझते हैं। तो मेरी ओर से पहले तो जो वहां पे अभी तक क्षति हो गई उस क्षति को आगे न हो उसको रोकने के लिए इनर लाइन परमिट, तीन सौ इकहत्तर ए नागालैंड और मिजोरम का जो समझौते का जो प्रावधान है, विभेदकारी पृथकतावादी प्रावधान, इन तीनों चीजों को अविलंब हटा लिया जाए। जहां तक हम लोगों की बात है और आम लोगों की बात है, तो वहां पर ऐसा हो कि बच्चे, वहां के जो बच्चे हैं वो अब या तो सरकारी विद्यालय में पढ़ें या जो गैर सरकारी विद्यालय होते हैं कॉमर्शियल जैसे डीपीएस वगैरह हैं उनमें पढ़ें, या रामकृष्ण परमहंस के जो विद्यालय हैं उनमें पढ़ें। ईसाइयों के विद्यालयों पर लगाम लगाई जाए और यदि विद्यालय चलते भी हैं तो उनमें आधे शिक्षक गैर ईसाई होने चाहिए, निश्चित तौर पर, निश्चित रूप से, नहीं तो फिर उनकी प्रक्रिया वैसी ही चलेगी। और आप लोगों को संभवतः अंदाज नहीं होगा कि मिजोरम में, मिजोरम की जो सरकार है उससे भी अधिक मजबूत वहां का चर्च है। चर्च इतना शक्तिशाली है कि चर्च यदि जो आदेश दे दे तो सरकार को मान, सरकार मानने को बाध्य है। एक उदाहरण से स्पष्ट करूंगा अपनी बात को। बिहार में जो है शराबबंदी हो गई, कुछ वर्ष पूर्व वहां के मुख्यमंत्री ने घोषणा कर दी। मुख्यमंत्री ने घोषणा इसलिए की कि मुख्यमंत्री ने अपने चुनाव घोषणा पत्र में इस बात को रखा था। जब वो जीत गए तो उनको लगा कि नहीं हमको ये करना चाहिए, उन्होंने किया। मिजोरम में आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यह आदेश चर्च का था। चर्च ने कहा कि हम शराब नहीं पीने देंगे लोगों को। सरकार ने तुरंत मान लिया और सरकार ने आदेश जारी कर दिया। यानी जो जनता है उसका कोई महत्व नहीं है, सरकार है उसका कोई महत्व नहीं है, महत्व है तो चर्च का है। तो चर्च वहां इतना शक्तिशाली है। दूसरा उदाहरण आपको बताऊं, मिजोरम में बहुत कम लोगों को यह जानकारी है कि कश्मीर से हिंदू हटाए गए, भगाए गए, ये सबको मालूम है। और हर हर समय बातचीत होती रहती है कि बेचारे जम्मू में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, अन्यत्र रहते हैं। बहुत कम लोगों को इस बात की जानकारी है कि मिजोरम में अच्छी खासी संख्या में जो ईसाई नहीं बने उनको कहते हैं ब्रू, ब्रू जनजाति। उनका नाम ब्रू है। ब्रू जनजाति के लोग जो है वैष्णवी हैं, वैष्णव धर्म को मानते हैं, अर्थात हिंदू हैं।
ब्रू जनजाति के साथ जब लालडेंगा पूरे भारतवर्ष के साथ विद्रोह कर रहा था और तीन दशक का जो विद्रोह था, उस समय भी ब्रू जनजाति के लोगों को मारा काटा गया। बाद में उनकी स्थिति इतनी भयंकर कर दी गई, इतना उत्पीड़ित किया गया कि वो बेचारे उठकर भागकर चले आए त्रिपुरा, क्योंकि त्रिपुरा में अधिकांश हिंदू हैं। त्रिपुरा में वो बहुत सालों तक रहे। अभी आपको आठ दस वर्ष पहले की बात है कि भारत सरकार में प्रधानमंत्री ने और त्रिपुरा के मुख्यमंत्री और मिजोरम के मुख्यमंत्री के बीच में एक समझौता हुआ कि भाई अब इस ब्रू जनजाति के लोगों को त्रिपुरा से, क्योंकि त्रिपुरा में शरणार्थी की तरह रह रहे थे, इनको वापस मिजोरम भेजा जाए। जब यह प्रक्रिया शुरू हुई, कुछ लोग वापस चले भी गए, तो मिजोरम में जो यंग क्रिश्चियन एसोसिएशन है या इस तरह की जो जो लोग हैं, उन लोगों ने इनके साथ फिर वही दुर्व्यवहार शुरू किया, लड़ाई झगड़ा शुरू किया। और मिजोरम के मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री को लिखा कि हमारे यहाँ तो विधि व्यवस्था खराब हो जाएगी अगर ये काम चलेगा तो, और केंद्र सरकार का काम देखिए, केंद्र सरकार ने इस प्रक्रिया को पर रोक लगा दी। वो बेचारे वापस नहीं जा सके, त्रिपुरा में रह गए। और अभी हाल फिलहाल में दो वर्ष पहले की बात है कि वर्तमान केंद्र सरकार ने उन लोगों को वहीं पर स्थायी निवासी बना देने का निर्णय लिया है और उनको वहीं पर घर मकान बनाया जाए, उनको पैसा दिया जाए, सुख सुविधा दी जाए, ये बात हुई है। तो आप देखिए कि यह आज भी वही हाल है जो कुछ साल पहले होता, जो पुर्तगाली ईसाइयों ने किया हो या किसी और ने किया हो। कारण स्पष्ट है, हमें ईसाइयों की मान्यता समझनी पड़ेगी। ईसाई अच्छे से मानते हैं कि उनके सिवा किसी और को इस धरती पर रहने का अधिकार ही नहीं है, और उनको यह एक अध्यादेश मिला हुआ है, एक तरह का आदेश मिला हुआ है कि धरती पर रहने वाले जितने लोग हैं सारे मूर्ख हैं, पापी हैं, और वो तब तक नहीं सुधरेंगे जब तक ईसा के पद चिन्हों पे नहीं चलेंगे। तो यह उनका कर्तव्य है कि वो आपको छल, बल, प्रेम या जैसे भी हो अपनी पार्टी में ले आए। इसको कहते हैं राजनैतिक दल का शील स्वभाव और चरित्र। यह जो है किसी राजनैतिक दल का चरित्र है, यह किसी धार्मिक व्यवस्था का चरित्र नहीं हो सकता कि वो हर तरह से आपको साम दाम दंड दे कर भेद करके आपको अपने दल में शामिल कर ले। उसका भी कारण है क्योंकि चाहे वो ईसावाद हो या मोहम्मदवाद, दोनों में कुछ है ही नहीं। उनके पीछे न कोई आधार है, न कोई अध्यात्म है, न कोई पूजा है, न कोई अर्चना है, कुछ नहीं है। सच्चाई तो यह है कि पूरा बाइबल और कुरान दोनों जो ग्रंथ हैं अज्ञानता के प्रतीक हैं दोनों ग्रंथ।
आप सभी विद्वानों से मैं एक अपनी बात सामने रखूं कि बाइबिल शब्द का अर्थ है किताब, क्योंकि हम जब पुस्तक लिखते हैं तो अंत में बिब्लियोग्राफी डालते हैं, उसी बाइबिल से बिब्लियोग्राफी बना है। बिब्लियोग्राफी का मतलब हुआ पुस्तक सूची। आप मुझे एक बात बताइए, जब भी आप पुस्तक लिखते हैं पुस्तक का कोई नाम देते हैं या पुस्तक को पुस्तक कहते हैं? बाइबिल का मतलब किताब है, तो उस किताब को किताब क्यों कहा? आप जरा ये सोच के देखिए, इसका कारण यह है कि उस समाज में उससे पहले कोई किताब ही नहीं थी। यह उस समाज की पहली कृति है, चाहे जैसी भी कृति हो। आपको उसमें धरती कहीं आकार नहीं है धरती का, कहीं धरती चिपटी है और कहते धरती को गॉड ने बनाया, तो गॉड मूर्ख था या गॉड कुछ और था? गॉड बनाएगा तो गोल बनाएगा ना। हमारे यहां कभी दुविधा ही नहीं थी, भूगोल भूगोल था। तो तुम्हारा गॉड जो है उसको यही नहीं पता कि वो तुम कह रहे हो कि उसको उसने धरती बना दी, तो बनाई तो चिपटी कैसे बनाई यार? वो चिपटी है कहां, वो कौन सी धरती है, कहां पर है, दिखाओ। तो मैं आपको बता रहा हूं, मूर्खता का चरम है। यदि बाइबिल कोई पढ़े और बार बार पढ़े तो आपको परम आनंद की प्राप्ति होगी कि समाज में कितने मूर्ख लोग रहते हैं। और यदि आप थोड़ी मतलब सहानुभूतिपूर्वक शब्द का प्रयोग करें तो कहें कितने अविद्वान है ये, विद्वता से कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब नहीं। और उसके अलावा ये विद्वता की बात नहीं है, वितृष्णा की बात है, घोर हिंसा की बात है। आपको आश्चर्य होगा जानकर कि एडम और ईव से कहते हैं कि सारे संसार में लोग पैदा हो गए, और उसी ईव को एक सांप अधिक ज्ञानी लगा गॉड से, क्योंकि गॉड ने मना किया था कि तुम उस सांप की बात मत सुनना, वो, वो फल मत खाना। आप मुझे बताइए, उस फल को कहा था ज्ञान का फल, तो वो कैसा गॉड हो, गॉड होगा जो अपने ही शिष्यों को उस ज्ञान से वंचित रखेगा? और खूब फिर उसके बाद गॉड खुल के भी कहता है मैं ईर्ष्यालु हूं। तो वो क्या है? गॉड है, कबूतर है, क्या चीज है भाई? आप कैसे गॉड मानेंगे उसको? इसीलिए मैंने कभी गॉड की परिभाषा नहीं की है। गॉड की परिभाषा हो ही नहीं सकती, एक विलक्षण वस्तु है जिसकी कोई परिभाषा नहीं है, ये वही जाने कि क्या है। वैसे ही सेंट की कोई परिभाषा नहीं है। सेंट जो है, जितने जो जो जितना बड़ा कुकृत्य करे वो उतना बड़ा सेंट पश्चिम में माना गया। एक उदाहरण दूं, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पांचवी शताब्दी में एक सेंट था, उसका नाम था क्रिसोस्टम। क्रिसोस्टम ने अलेक्जेंड्रिया में, जो उस समय मिस्र का हिस्सा था, वहां पर यहूदी लोग रहते थे, उनको उसने मारने की विधि बताई और उनको मारा गया। भले अलेक्जेंड्रिया से यहूदी समाज को समाप्त कर दिया गया, ऐसा मारा गया उनको। और उसके पीछे का जो चिंतक था, जो बौद्धिक आधार था, वो क्रिसोस्टम का दिया हुआ था।
और क्रिसोस्टम ने जो पुस्तिका लिखी, वह पुस्तिका प्रेत और भूत रूप में सीधा सीधा 20वीं शताब्दी में हिटलर के हाथ लग गई। यह जानने की बात है कि हिटलर ने क्रिसोस्टम की जो पुस्तिका थी उसकी लाखों प्रतियां करवाई और अपने सारे जर्मन में जो ईसाई हैं उनमें बांटी। देखिए, यहूदियों को अकारण मारने के लिए आपका हृदय पत्थर होना चाहिए, कठोर होना चाहिए। वो सब ईसाइयों में कठोर हृदय नहीं हो सकता था। हिटलर ने क्रिसोस्टम की लिखी पुस्तिका के द्वारा अपने ही लोगों को निष्ठुर बनाया और फिर ईसाई यहूदियों का संहार किया गया। ये एक सेंट का काम था <clears throat> और अनेक सेंट हैं, उनके उदाहरण आपको मिल जाएंगे। वो तो उपाधि होती थी, होती थी कि यदि आपने बहुत अधिक आ, दूसरों को मारा है तो आप बड़े सेंट हो गए। जैसे आपको इस्लाम में है कि दस मंदिर तोड़ दीजिए, हिंदुओं का गला काट दीजिए तो आपको बहत्तर हूर मिलेंगी। क्योंकि ये जो एक्सचेंज रेट है इसमें जो है ना उनका वो वो तो विलक्षण बात है, वो आपको समझ में नहीं आएगा कि कोई कुकर्म करके कैसे ऊपर जा सकता है। तो ये जो मान्यताएं हैं ये हमें समझनी पड़ेंगी कि चाहे वो ईसावाद हो या मोहम्मदवाद हो, हमें उनका शील स्वभाव चरित्र समझना पड़ेगा। उनकी वास्तविकता से आपको मुंह नहीं मोड़ना है, उनसे जूझना है, उनसे हमको समझ में आना है। और यदि हम समझा पाएंगे तो मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं कि जो जन्मता है वो मृत्यु को अवश्य प्राप्त होता है। ये दोनों जो मजहब हैं इनका जन्म हुआ है, इसलिए इनकी मृत्यु अवश्यंभावी है। रहेगा वही जो सनातन है, जो शाश्वत है, तो इनकी मृत्यु होनी सुनिश्चित है। और हमारा कर्तव्य यह है कि हम इस ज्ञान को फैलाएंगे तो इस काम में शीघ्रता आ सकेगी, यह काम शीघ्र होगा। क्योंकि पश्चिम के जितने देश हैं वहां ईसाइयों की संख्या घट के पचास प्रतिशत पर आ गई है, क्योंकि जो पश्चिम के विद्वान हैं, अब अब देखिए ना, गैलीलियो ने इतना कहा कि धरती पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाते उसकी गर्दन काट दी गई। तो जहां ज्ञान से ही विरोध है, जहां ज्ञान, ये जो आप ये जो नौटंकी करते हैं मिशनरी स्कूल और कॉन्वेंट स्कूल पढ़ा के कि हम ज्ञानी है, नहीं है, ये तो मूर्खतापूर्ण बात। ये सारा हिसाब जोड़ते हैं कि ईसा से चार हजार चार सौ, चार हजार चार साल पहले जो है धरती बनी थी, तो कुल मिला के इस विश्व की जो आयु है वो आज छह हजार साल है। तो छह हजार साल पहले धरती ही नहीं थी। अब समस्या यह हुई कि डायनासोर आ गया। अब डायनासोर तो लाखों साल पहले है, अब क्या आप समझाएंगे आप किसी को? तो ये तो रात दिन घोर संकट का सामना करते हैं। इसलिए अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, इनमें जितने बौद्धिक लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, इन सब लोगों ने ईसाइयत का त्याग कर दिया। इनमें से कोई चर्च नहीं जाता। चर्च की हालत यह है कि हजारों लाखों की संख्या में अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस के चर्च अब कॉफी हाउस हो गए हैं, बार हाउस हो गए हैं, कुछ और हो गए हैं। क्योंकि अगर आप जाएंगे नहीं, पैसे नहीं देंगे तो बिजली का बिल तक नहीं भर सकेंगे आप। उनकी दुर्गति बहुत भयंकर है।
क्योंकि वो जैसे जैसे उनमें ज्ञान फैला, फैलता जा रहा है कि बाइबल कितना दोषपूर्ण है, क्या है। यहां तक मैं बताऊं कि कभी और वार्ता होगी तो मैं रखूंगा अपनी बातें सामने। ईसा नाम का कोई व्यक्ति धरती पर कोई पैदा ही नहीं हुआ, क्योंकि ऐसा व्यक्ति कोई पैदा हो ही नहीं सकता जिसके बारे में कोई वर्णन वर्णन ना हो। आप बाइबल को पढ़ के देखिए, आपको स्पष्ट हो जाएगा। भाई जिस व्यक्ति ने कैलेंडर शुरू किया, जिसके नाम पर कैलेंडर हुआ, हमारे यहाँ विक्रमादित्य का विक्रम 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 संवत है, उनका राज्याभिषेक हुआ उस दिन संवत है। आप कहते ईसा के जन्म से शुरू हुआ तो पच्चीस दिसंबर से क्यों शुरू करते हैं उसको? भाई एक जनवरी से कैलेंडर शुरू होगा ना, अगर आपका जो जन्मदिन होगा वही एक जनवरी हो जाएगा, क्योंकि आप ही के नाम से तो कैलेंडर शुरू हो रहा है। ये छह दिन का अंतर क्यों आ रहा है? या तो आपको गणना नहीं आती या हिसाब नहीं आता। <clears throat> फिर मूर्खतापूर्ण बात है कि आप कहते हैं गुड फ्राइडे को मर गया, अब जब मरा उस दिन गुड गुड कैसे हो जाएगा वो? नहीं, चलिए मान लीजिए आपके लिए बढ़िया है, गुड फ्राइडे को मर गया वो, अच्छा हुआ कि गुड करें आप, वो आपकी समस्या है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि फ्राइडे को वो मरा, हर साल फ्राइडे को ही मरता है। भाई कॉमन सेंस की बात है कि तिथि वही रहती है। हमारे अमावस्या की तिथि को दिवाली होती है, हर वर्ष होती है, लेकिन दिन बदलता रहता है। कभी सोमवार हो सकता है, कभी मंगल हो सकता है, कभी बुध हो सकता है, लेकिन वो फ्राइडे को ईसा मरा और हर साल फ्राइडे को ही होता है, मरता है वो। तो तुमको तिथि नहीं पता, इतना भी हिसाब तुमको नहीं आता कि तिथि क्या होती, दिन क्या होता है। फिर संडे को कहते हैं कि वो पैदा हो गया, कब्र में से निकल गया, तो वो भी काम हर साल संडे को होता है। कितना अवैज्ञानिक अतार्किक बात है भाई। छह दिन का जो अंतर है पच्चीस दिसंबर को, कैसे उसका जन्म होगा जब उसके नाम से कैलेंडर बन रहा है एक जनवरी से? वो क्यों नहीं पैदा हुआ एक जनवरी को, या एक जिस दिन पैदा वही एक जनवरी हो जाती। लेकिन हम चूंकि इस पर ध्यान नहीं देते हैं, हमने ध्यान दिया नहीं, और इसका कारण स्पष्ट है। आप सब लोग विद्वान हैं, आप जानते होंगे, उनके पास संख्या नहीं थी। बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि यूरोप में संख्या अभी दो तीन सौ साल पहले पहुंची है और जो संख्या पहुंची वो हमारी है। उनकी संख्या रोमन है, जिसमें आई एक बार, आई दो बार से दो, आई तीन बार से तीन, और आई भी करने से चार होता है। तो एक विद्वान ने कहा है कि अगर आप ऐसे संख्या को लिखें आठ हजार आठ सौ अठासी, यानी दस हजार से कम ही है, नौ हजार से भी नीचे है, तो आठ हजार आठ सौ अठासी लिखेंगे तो आप जहां बैठे हैं वो पूरे कमरे की फर्श पूरी हो जाएगी, इतना लिखना पड़ेगा आपको। अब आप सोचिए, यानी कि छोटा सा मुंशीगिरी का काम भी नहीं कर सकता आदमी आठ हजार आठ सौ अठासी, उसकी बिक्री भी हो जाएगी दस हजार रुपए की, दस हजार रुपए की बिक्री हो जाएगी तो यूरोप में संकट आ जाए, कौन जोड़ेगा इसका हिसाब? तो जो दस हजार नहीं पहुंच सकता, नौ हजार पे नहीं पहुंच सकता, वो कैलेंडर की गणना कैसे कर लेगा? आपके यहाँ कुंभ मेला होता है, कुंभ लगता है, लाखों साल से कोई किसी से पूछने नहीं जाता कि इस बार देखो गलती तो नहीं कर दी हमने।
तो गणित हो, ज्यामिति हो, इन सबों में हमारे जो पुरखे थे, पूर्वज थे, वो बहुत बड़े विद्वान थे, आज भी हैं। न तो उनके पास शून्य की जानकारी थी, न उनके पास दशमलव था। इसलिए किसी भी बौद्धिक विमर्श के लिए, किसी विज्ञान की उन्नति के लिए संख्या उसका आधार है। जो हम आप इस बात को नहीं जानते कि हमारी ये संख्या जब तक वहां नहीं गई थी, वो कोई गणना करने के लायक नहीं थे। यही चीज इस्लाम पर भी लागू होती है। उनका जो हिजरी संवत है, आप लोगों में से शायद बहुत कम लोगों ने इस बात पर ध्यान दिया होगा कि उनका एक, एक वर्ष 355 दिन का होता है, 365 दिन का नहीं होता हिजरी संवत। यानी एक साल 10 दिन कम हो जाते हैं उसमें से। तो जैसे मान लीजिए इस साल 30 अप्रैल को ईद मनाई जा रही है, तो अगले वर्ष 20 मई को ईद होगी या 20 अप्रैल को होगी, 10 दिन घट जाएगा। उसके अगले साल 10 को होगी, तीसरे साल महीना ही गायब हो जाएगा। अब उससे फर्क क्या हुआ, आप समझिए इस बात को। ईद हो या बकरीद हो, किसी भी चीज की तिथि वहां निश्चित नहीं है। जब तिथि ही निश्चित नहीं है तो आप उसको रिपीट नहीं कर रहे हैं साल भर बाद, आप तो 10 दिन पीछे जा रहे हैं। तो इस तरीके से जो संवत है, जो गणना है, मुख्य कारण यह है कि उनके पास संख्या नहीं थी। दूसरी बात, उनके पास भाषा नहीं थी। जो हमारी संस्कृत भाषा है, इतनी समृद्ध भाषा है या और भी भाषाएं हैं, ये सब अपने चरम पर पहुंच चुकी थी जब वहां भाषा की समझ ही नहीं थी, ज्ञान नहीं था। कुरान शब्द जो है संस्कृत के क्रंदन का कहा जाता है, अपभ्रंश है, और उसी से क्राई बना है, इसका मतलब होता है जोर से चिल्लाना। अब आप मुझे बताइए, आप अपने धार्मिक ग्रंथ को इतना ही नाम दे सकते हैं, जोर से चिल्लाना? उसी से समझ में आता है कि आप कितने विद्वान हैं। आपके यहाँ वेद हैं, वेद का मतलब ज्ञान है, उपनिषद का मतलब है कि गुरु के पास शिष्य बैठ के उससे ज्ञान अर्जन करे। पुराण का मतलब प्राचीन है, भगवत गीता का मतलब भगवान का गया हुआ गीत है। हर पुस्तक का एक ऐसा सुसंस्कृत नाम है जिससे आपको उसका अर्थ स्पष्ट हो जाता है, जिससे आपको उसकी भावना स्पष्ट हो जाती है। अब यहाँ कुरान का मतलब है जोर से चिल्लाना, बाइबल का मतलब किताब है। अब बताइए इसका क्या मतलब है? तो ये जो <clears throat> चीजें हैं ये हमको ध्यान से समझनी पड़ेंगी। ये जो उनका खोखलापन है, आधारहीनता है, यही कारण है कि वे हिंसक हैं। मेरी आपकी तब तक बातचीत हो रही है जब तक हम दोनों अहिंसक हैं, या मेरी बात आप सुन रहे हैं, मैं आपकी बात सुन रहा हूं। जब मुझे ये मन में आ जाएगा कि नहीं आपको तो मैं सुना के रहूंगा, आप मानने, मान, न मानने वाले कहाँ हैं, आपके पास कोई स्कोप नहीं है, तो मैं क्या करूंगा, मैं आतंकवादी हो जाऊंगा, मैं गोली मार दूंगा या तलवार उठा लूंगा।
किसी भी संप्रदाय में हिंसा क्यों आई, उसका प्रधान कारण यही है कि क्योंकि खोखलापन है, उस मजहब में दम नहीं है, उसमें अध्यात्म नहीं है, आपको आध्यात्मिक ऊंचाई नहीं है, कोई अनुभव जनित कोई बात नहीं है, इसलिए वो ऐसे ही हैं। तो हमारा काम है कि हम इसका रहस्योद्घाटन करें, हम लोगों को बताएं, और जितने बौद्धिक लोग आएंगे, क्योंकि हमारा देश इसीलिए कमजोर हुआ क्योंकि हमने इस पर यथोचित ध्यान नहीं दिया। अगर हमने ध्यान दिया होता समय से, हम चेत गए होते, तो इनका विस्तार कभी ऐसा होता नहीं। और इसमें जो शिक्षा प्रणाली है, शिक्षा है, वो बहुत हद तक इसके लिए उत्तरदायी है। तो <clears throat> मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं।
अ, सर जैसे अ, हम लोगों को पता है कि अ, ये मुसलमान लोग जो हैं वो हमसे शिक्षा में बहुत पीछे पीछे थे, एक्चुअली पीछे हैं और पीछे थे। तो ये जो क्रिश्चियंस लोग हैं तो ए, इनको सर ड्यूरिंग क्रिश्चियनाइजेशन इनको वेस्टर्न वर्ल्ड से सर फंडिंग मिलता है for making us making us Christians और फॉर एजुकेशन पर्पस ऑल्सो। तो ऐसा कोई इंस्टेंस है सर जहाँ पे सर ये क्रिश्चियन लोग अ, हिंदू से भी एजुकेशन में आगे रह गए रह गए हैं? ऐसा कोई एग्जांपल मेडिवल वर्ल्ड से या फिर करंट वर्ल्ड से, मतलब लिटरेसी रेट हमसे आगे है, ऐसा कोई बात है? या फिर ये लोग भी शिक्षा में मुसलमानों की तरह भी पीछे ही हैं, ऐसा कुछ है?
तो नहीं, अच्छी, आपका प्रश्न बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। <clears throat> अच्छा भी है, थोड़ा जटिल भी है। देखिए, आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा ईसाइयों के इतिहास को। ये क्या है कि जो भी कहिए, मैं तो नहीं मानता कि ईसा नाम का कोई व्यक्ति पैदा हुआ, लेकिन बातचीत के लिए मान लीजिए पैदा हुआ, तो उसका जन्म कहाँ होता है? उसका जन्म होता है यरूशलेम में। आज भी उसके नाम पर एक चर्च है वहां पर। और वो कहाँ है यरूशलेम? आप जानते हो, इजराइल में है या इजराइल का पड़ोसी है, जो भी कह लीजिए आप, उस पर तो कब्जा कर लिया वैसे यरूशलेम में। वहां वह व्यक्ति पैदा होता है। वो स्थान क्या है? वहां की भाषा आज भी हिब्रू है। और जो बाइबल के दो हिस्से हैं, ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट, इसीलिए ओल्ड टेस्टामेंट हिब्रू में है, क्योंकि वो ओरिजिनल पीस है जो यहूदी मानते हैं। यहूदी का, यहूदियों, यहूदी पर ज्यादा आस्था उनका, या ज्यादा आस्था क्या मतलब वही उनके लिए ग्रंथ है। अब आप देखिए कि ईसा पैदा होता है यरूशलेम में, लेकिन अगले तीन सवा तीन सौ साल तक उसका कोई नाम लेवा नहीं है। ये बहुत बड़ी बात है जो हमें जाननी चाहिए। हम हमेशा 2000 साल 2000 साल पीछे जाते हैं, जो गलत है। यह तीन सौ बारह चौदह में कॉन्स्टेंटाइन नाम का आदमी, जो रोम का वो बनता है, सम्राट बनता है, वह ईसाइयत का वर्णन कर, वर्ण करता है, वो ईसाई बनता है। वो यानी, यानी संसार में वो पहला राजा है जो स्वयं ईसाई धर्म का वर्णन करता है, ईसाइयत को अपनाता है। और वह ओवरनाइट खूंखार हो जाता है, वो तलवार उठा लेता है, मंदिरों को तोड़वाता है, दूसरों को मारता है, राज्यादेश देता है, शासनादेश देता है कि तुम ईसाई बन जाओ नहीं तो तुमको नौकरी नहीं मिलेगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। उस समय से उनका अत्याचार शुरू होता है। तो उस समय क्या है, ये ज्ञान के शत्रु हैं। इनमें और मुसलमानों में उस समय कोई अंतर, जैसे उन्होंने नालंदा को जलाया या विक्रमशिला को जलाया होगा या तक्षशिला को तहस नहस किया होगा, उसी रूप से रोमन साम्राज्य में जितने बड़े शहर थे उनके मंदिरों को, अच्छा आपको जानकारी मैं दे दूं कि रोमन साम्राज्य में जितने भी लोग थे उस समय वो हमारे भाई बंधु थे, हमारे सनातनी लोग थे। उनके देवी देवता और हमारे देवी देवता लगभग एक समान हैं। रोम शहर का जो की जो स्थापना हुई है वह भगवान राम के रामनवमी के दिन हुई है, ठीक है। और वो बहुत कुछ हमारे वेद पुराण से लिए हुए हैं। लैटिन भाषा में आपको आश्चर्य होगा जान के, देव के लिए कोई दूसरा शब्द नहीं है, देव है। वो अंग्रेजी में हम लिखते हैं तो डीईओ होता है। अब आप कितनी समानता आप सोचिए, मैंने इस पर बहुत लिखा है। यूरोप के सनातनी मैं उनको कहता ही हूं। खैर, तो उस समय वो बड़े ज्ञानी लोग थे, हमारी तरह ही थे, पुस्तकालय बनवाते थे, हजारों लाखों ग्रंथ लिखते थे, एक से एक वहां पे दार्शनिक होते थे, चाहे वो सुकरात हो, प्लेटो हो, जो भी एरिस्टोटल आप जानते हैं, ये सब थे। और एथेंस जो है बहुत बड़ा, आपको आश्चर्य होगा जान के कि एथेंस में जिस शहर का नाम एथेंस है उसको कहा जाता है कि एथीना नाम की देवी पर वो एथेंस बना है। और जो एथीना नाम की देवी है वही ओलंपिक का वो फोटो आता है ना एक, जो हाथ में लेके लोग दौड़ते हैं, वो एथीना होती है। और एथीना क्या है? हमारी सरस्वती देवी है। वह ज्ञान, खेलकूद, शौर्य, प्रतिभा सबकी देवी है एथीना। खैर, तो उस समय उनके यहाँ ज्ञान था और सारे मंदिरों को, पुस्तकालयों को जलाया गया। और यह प्रक्रिया आपको अच्छा लगेगा जान के कि लगभग हजार साल चला, यानी चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी तक ये लोग ठीक मुसलमान थे या मुसलमान से भी एक कदम आगे हिंसक थे और संस्कृति संहारक थे। लेकिन उस समय क्या हुआ, इनके सामने मुसलमानों की तुलना में एक दूसरी स्थिति उत्पन्न हुई। मुसलमानों के सामने अतीत जो था मुसलमानों का, उससे पहले का जो सभ्यता थी वो बहुत उन्नत नहीं थी अरब में, लेकिन इनकी सभ्यता तो उन्नत थी। अब इन्होंने बहुत सारी पुस्तकें जलाई, फिर भी कुछ ना कुछ पुस्तक मिल जाती थी। उन पुस्तकों को इन्होंने देखा तो इनको अचानक एहसास हुआ कि भाई हमारे जो पुरखे थे लगभग बारह सौ चौदह साल पहले, वो तो बड़े पढ़े लिखे लोग थे, तो इन्होंने अब उसका संग्रह करना शुरू किया उन्हीं ग्रंथों का और पढ़ना शुरू किया। और उस समय ही पहली बार चर्च जो है वह आ गया पिक्चर में, और चर्च ने कहा कि सारे ज्ञान भंडार दुनिया का जो मालिक है, रक्षक है, वो चर्च है। और चर्च ने ये शुरू कर दिया काम कि जो हम पुस्तक छापेंगे वही पुस्तक समाज में जाएगी, जो हम बोलेंगे समाज वही बोलेगा, यहां तक कि कौन पढ़ेगा यह भी निर्धारित कौन करेगा, चर्च करेगा। आप जो देखते हैं अभी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस या ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस, ये सब चर्च के प्रेस हैं। वहां पर प्रेस पर पूरा अधिकार चर्च का ही होता था। तो ये इन्होंने ज्ञान को इसलिए पकड़ा कि इनको लगा कि आने वाले समय में ईसावाद को फैलाने का सबसे अच्छा जरिया ज्ञान होगा। तो इन्होंने अपने लोगों को पढ़ाना लिखाना शुरू किया, भले ही पढ़ाई लिखाई में जितनी भी त्रुटि रहे। इस मामले में ये इस्लाम से या मुसलमान से भिन्न है। इसीलिए आप देखेंगे कि चर्च बिना स्कूल चलाए नहीं रह सकता, चर्च बिना अस्पताल चलाए नहीं रह सकता, क्योंकि यह इनके लिए आप कहिए कि आधुनिक हथियार है, क्योंकि उनको मालूम है हर जगह तलवार से काम नहीं चलेगा। जैसे आपको बात करने के लिए आपको कन्विंस करना पड़ेगा, वो आएंगे तो आपको बताएंगे। तो ये जो है ज्ञान, इसीलिए मैंने कहीं पे लिखा भी है, सेंसर शब्द इन्होंने ही बनाया है। सेंसर शब्द आपको जान के आश्चर्य होगा, चर्च का शब्द है। चर्च समाज को क्या देना चाहता है और क्या नहीं देना चाहता, इसी को सेंसरशिप कहते हैं। कि हमारे देश में हमारी किसी भाषा में सेंसर शब्द का समानांतर हुआ ही नहीं, ये उन्होंने बनाया है। तो इन्होंने ज्ञान को ऐसा जकड़ा पकड़ा कि इनको लगा यही रास्ता है कि हम पूरी दुनिया को ईसाई बना पाएंगे। तो इस कारण से ये इस्लाम से भिन्न है। इस्लाम में अभी तक ये बोध नहीं आया है। उनको लगता है कि हमारा पहला और आखिरी जो तरीका है वो तलवार है, पहले भी हम तलवार से बनाते रहे, आज भी बनाएंगे। ये जो तबलीगी जमात है, जो उनके लिए कहिए कि आप जो आ, मिशनरी का या का समानांतर है, उसमें आज भी वो बोध नहीं है कि वो ज्ञान से किसी को प्रभावित कर सके। तो ये ईसाइयों में और मुसलमानों में ये फंडामेंटल डिफरेंस है। और रह गई बात विदेश से, तो विदेश से फंडिंग होती है। <clears throat> अभी आपको इकतीस दिसंबर को या एक जनवरी को मेरे ख्याल में सरकार का आदेश है, आप देख लीजिए कि जितने बारह हजार एनजीओ हैं जिनको रिन्यू नहीं किया सरकार ने, उनकी लिस्ट है वेबसाइट पे, उनमें बहुत सारे चर्च हैं। तो बाहर से भी इनको धन मिलता है, देश से भी धन, देश में भी धन कमाते हैं।
एक प्रश्न मेरा ये था, मतलब ये क्योंकि आप पूर्वोत्तर भारत की बात कर रहे हैं, तो इस विषय में कि जब ब्रिटिश शासन था भारत में तब उस समय पे दो एक डिबेट भी हो रहा था, क्योंकि जो ब्रिटिश अधिकारी थे कई वो मिशनरीज से उनकी एक मतभेद भी था, वो नहीं अलाउ कर रहे थे मिशनरीज को अपने टेरिटरी में, क्योंकि वो उससे उनको रिवोल्ट हो रहा था, भारत के कई लोग उसमें विद्रोह कर रहे थे। तो उनकी एक, एक शायद कोई पैक्ट हुआ था मिशनरीज का कि आप इस इलाके में रहेंगे और यहाँ पे नहीं आएंगे क्योंकि यहाँ पे हमारा हमको शासन के लिए उसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो क्या भी ये भी एक कारण रहा कि उन्होंने सबसे पहले जो नॉर्थ ईस्ट के हिल ट्राइब्स थी, क्योंकि वो फ्रंटियर्स पे थी, वो बाहर मतलब मार्जिन्स पे थी, वो उनको पहले टारगेट किया और उसके बाद वो उन्होंने बाद में मेन मेनलैंड जो नॉर्थ ईस्ट है उसमें बाद में आए वो। इसके ऊपर आपकी क्या, आपका जो रिसर्च है वो क्या कहता है इसमें?
देखिए, ऐसा है कि जब हमारे यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी थी, हमें ये भी समझना चाहिए कि हमारे यहाँ अंग्रेजों का कोई सरकार का राज नहीं था। ईस्ट इंडिया कंपनी एक कंपनी थी और ईस्ट इंडिया कंपनी जब समाप्त हुई हमारे यहाँ अठारह सौ सत्तावन के महासमर के बाद, तब तक वो भारत में जो अनेक शक्तियां थी, अनेक राजा थे, आप कहिए कि उनमें से एक थे वो। वो, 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 वो सर्वोपरि नहीं थे, सर्वोपरि उनको बनाया गया है, जो पश्चिमी पुस्तकें हैं उनके माध्यम से बनाया गया। तो जो कंपनी थी, उस कंपनी के जो काम थे उनमें सर्वप्रधान जो काम था वो था लूटमार। वो बड़े ही इंग्लैंड के समझिए कि थर्ड ग्रेड अपढ़ कहिए, अनपढ़ कहिए टाइप के लोग थे, जिन्होंने कभी भी जीवन में संपत्ति, खुशहाली, संपन्नता नहीं देखी थी। भारत की संपन्नता, आपको मैं यहाँ पर और भी जोड़ दूं कि जब तक मार्को पोलो नहीं आया था एशिया में और चीन और भारत घूम के नहीं गया था, तब तक जो यूरोप के लोग थे, अधिकतर लोग जो शौच करते थे खड़े होकर करते थे। अब इससे आपको अनुमान हो सकता है कि उनकी सभ्यता की क्या हालत थी। और जो उन्होंने कमोड बनाया हुआ है शौच करने के लिए, वो ये था कि वो बैठ नहीं सकते थे तो बीच में एक समझौता कर लिया कि यहाँ पर आके हम बैठ जाएंगे उस पर। तो वो मार्को पोलो ने जाके उनको बताया कि ये बैठ के किया जाता है। हाँ, और वहां पर जो गंदगी थी वो अपार थी, और आपको उसके लिए उनकी प्रकृति को भी समझना पड़ेगा। आप सोचिए ना, भीषण ठंड पड़ रही है, जहां जल छूने को इच्छा नहीं कर रही है, वहां कितनी गंदगी होगी। तो ये हम लोग समझते नहीं है, जानते नहीं है, इसलिए हम उनको बड़ा आदर्श मानते हैं, लेकिन उनकी पीड़ा भयंकर थी। अच्छा, उनके यहाँ जो गरीबी थी, जो भुखमरी थी, वो अकल्पनीय थी। भारतवर्ष ने वैसी गरीबी भुखमरी कभी देखी ही नहीं है।
तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे वो थर्ड ग्रेड लोग थे, बहुत पढ़े लिखे लोग नहीं थे। आपने तो अध्ययन ही किया है कि शिक्षा की क्या स्थिति थी हमारे यहाँ जब अंग्रेज आए थे। और दूर की बात छोड़ दीजिए, अठारह सौ इक्यासी की बात बता रहा हूं मैं। अठारह सौ इक्यासी वर्ष में अंग्रेजों ने ही हमारे यहाँ जनगणना की, उसमें एक साक्षरता दर भी निकाली थी। तो बंगाल प्रेसिडेंसी में जो आज का उड़ीसा है, जो डिवीजन था उसका नाम था उत्कल डिवीजन। उत्कल डिवीजन में छह प्रतिशत साक्षरता दर थी, जो पूरे यूरोप में सबसे ऊपर थी। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? यूरोप में भी छह प्रतिशत की साक्षरता दर नहीं थी, जो इतना नष्ट करने के बावजूद हमारे उड़ीसा में थी। खैर, तो हम बहुत पढ़े लिखे लोग थे और यहाँ के जो नवाब थे, राजा थे, बड़े संपन्न थे। तो इनका काम होता था चुगली करना, एक एक राजा की बात दूसरे को बता देना, उसका भंडाफोड़ करना, उससे कुछ खा लेना, उससे ले लेना। आपको घोर आश्चर्य होगा जान के कि वारेन हेस्टिंग्स और उसके साथ में अनेक लोग थे, उन पर जो आरोप लगाए गए हैं उनकी संख्या आठ आठ सौ है। एक दो छोड़ दीजिए, आठ आठ सौ। चोरी, मक्कारी, झूठ बोलना, दस्तावेज को गलत करना, इस तरह से काम वो करते थे। तो ये जो काम वो करते थे, उस समय ये बात चली थी कि मिशनरी यहाँ आएंगे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के ऐसे कारकुनों को, नौकरों को सबसे बड़ा भय यही था कि ये कोई और आदमी आ जाएगा जो हमारी काली करतूत करतूत देख करके इंग्लैंड में रिपोर्ट कर सकता है। क्योंकि उस समय संवादहीनता की स्थिति थी कि माने केबल भी नहीं था, तार भी नहीं था, कोई टेलीफोन नहीं था, कोई चिट्ठी का माध्यम नहीं था। तो व्यक्ति ही व्यक्ति को देखता तो बताता कि हाँ ये चोर है कि चांडाल है। इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी के जो नौकर थे उन लोगों ने अपना जी जान एक करके इसका विरोध किया कि कोई और व्यक्ति ना आए, मतलब चोर ही रहे। मतलब हम तो अगर दस लोग हैं तो दस लोग मिलकर चोरी कर रहे हैं, उनमें कोई साधु है ही नहीं, तो कोई किसी की रिपोर्टिंग नहीं करेगा। इसलिए वो मिशनरी के बहुत खिलाफ थे, बहुत उनका विरोधी थे। अब क्या हुआ कि लेकिन मिशनरी का तो वहां इंग्लैंड में उनको खुजली होती रहती थी कि भाई डेनमार्क का आदमी भाग के चला गया, डच का मिशनरी खुल गया, यहाँ पे खुल गई भारत में, लेकिन इंग्लैंड की मिशनरी नहीं खुली। तो उन लोगों ने क्या किया कि पैसा खर्चा करके भारत में, जिसको प्रायोजित काम कहते हैं, लोगों को भेजना शुरू किया कि तुम भारत में कुरीतियां, बुराई ये सब निकालो, ताकि हमारे जाने को हम उचित ठहरा सकें कि नहीं हमारा जाना वहां बहुत जरूरी है। तो उन्होंने जो है दर्जनों पुस्तकें लिखवाई सती पर, जो बिल्कुल झूठ थी। मैंने इस पुस्तक में लिखा है और अलग से भी एक लेख मैंने मेरा प्रकाशित हुआ है कि सती से बड़ी मिथ्या इस देश में नहीं है। सती नाम की कोई चीज उस तरह से हमारे समाज में नहीं थी। पहली बात, उसके साथ प्रैक्टिस वर्ड जोड़ा गया अंग्रेजी का, जिसका मतलब प्रथा होती है। तो सती हमारे यहाँ कभी प्रथा नहीं थी। अगर प्रथा होती तो महाभारत में जितने पुरुष मरे थे उनकी सारी विधवाएं जल के मर गई होती।
राजा दशरथ मरे, उनकी तीन पत्नियां थी, एक भी नहीं गई चिता पर जलने। तो हमारे समाज में सती का कहीं कोई प्रमाण नहीं था। सती की जो घटनाएं हुई हैं वो मुसलमानों के आने पर हुई हैं, क्योंकि मान लीजिए 18-20 साल का कोई राजकुमार है, राजा है, वो युद्ध में मारा जाता है, उसकी पत्नी को मुसलमानों की हरकत का पता है कि अब उसका घर उसका हरम है, उस हरम में जाने से बचने के लिए अपनी निजता, अपनी शालीनता, अपनी शिष्टता, अपनी संस्कृति, अपनी सभ्यता को मिटने न देने के लिए वह प्राण देना बेहतर समझती थी, न कि वो उनके हरम में जाती। वही उसी का बड़ा रूप जौहर है। जब सामूहिक रूप से उस कर्म को किया गया तो उसको जौहर कहा गया, व्यक्तिगत रूप से किया गया उसको सती कहा गया। तो ये जो स्वीकारोक्ति है, किसी इतिहासकार ने इसको स्वीकार नहीं किया कि सती हमारे यहाँ तब हुई जब मुसलमानों ने हमला किया और राजाओं को मारा और उनकी पत्नियों को अपने घर में अपनी रखेल बनाया। तो ये जो कार, काम हो रहा था, इसमें 8-10 पुस्तकें ईसाई मिशनरियों ने भारत में लिखवाई और सती की कथा गढ़ी गई और इंग्लैंड में पार्लियामेंट में इस पर बहस हुई और लंबी बहस के बाद यह निर्णय लिया गया 1813 में कि नहीं, भारत देश में तो बहुत अन्याय हो रहा है, वहां महिलाएं चिता पर जल जाती हैं, इसलिए ऐसे घोर अन्याय को बचाने का एकमात्र तरीका है कि हमारे यहां से मिशनरी जाएं। तात्पर्य यह था कि लोगों को ईसाई बनाए, नहीं बने वो दूसरी बात है। तो 1813 में इनको आने दिया गया। अब आपका जो अगला है कि उनको नॉर्थ ईस्ट की तरफ देखा गया, तो ऐसा नहीं है कि उनको नॉर्थ, मैंने आपको पूरी कथा सुना दी दिल्ली की, कि दिल्ली में भी ईसाई थे और उनकी योजना थी, रोज घोषणा करते थे। यहां तक कि एक जेनिंग्स नाम का जो आदमी था, वो आपको घोर आश्चर्य होगा जान के कि वह कुंभ मेले में जाकर के हिंदुओं को गाली देता था, हिंदुओं की देवी देवताओं को गाली देता था ताकि तुम ईसाई बन जाओ। यह प्रयास सर्वत्र था। हाँ, कुछ ऐसे अधिकारी अवश्य थे जिनको ये लगता था कि हमारी काम में ये बाधा डाल रहे हैं, इसलिए यदि वो नॉर्थ ईस्ट वगैरह कहीं चले जाएं, जंगल में चले जाएं, पहाड़ों पे चले जाएं, तो हमारा काम थोड़ा आसान होगा। लेकिन इसमें कोई बहुत अधिक दम नहीं है। दम यही है कि ये सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे थे। इसीलिए मैंने कहा कि आप बेहतर होगा अंग्रेज सरकार मत कहिए, ईसाई सरकार थी, ईसाई मिशनरी थी, उन्हीं की मिली भगत थी, एक दूसरे में गुत्थम गुत्था थे, कोई अच्छा आदमी नहीं था और बाइबल पढ़ के कोई अच्छा आदमी बन भी नहीं सकता था। इसीलिए उन्होंने अपना जो भी अपनी कुरूपता है या अपनी विकरालता है उसके दर्शन हमें कराए।
कि हम ऐसा देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में कुछ ट्राइब्स हैं जो कि पूरी की पूरी ईसाई में कन्वर्ट हो गई हैं और कुछ ऐसी हैं जो बिल्कुल नहीं हुई हैं कन्वर्ट। तो आपको क्या लगता है कि क्या कारण रहा होगा इसमें डिफरेंस? जैसे एक ही रीजन में, जैसे मेघालय की अगर हम बात करें, शिलोंग की या मेघालय की बात करें, तो उसमें जो खासी हिल्स हैं, खासी ट्राइब है, वो पूरी कन्वर्ट हो गई है लगभग, लेकिन जो जैंतिया ट्राइब है वो नहीं कन्वर्ट हुई। तो इसका आपको क्या, आपको कोई रीजन लिखता है इसका?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा, ये अपने बहुत बहुत ही बहुत ही उचित प्रश्न किया आपने। देखिए ऐसा है कि मैंने खुद ही उदाहरण दिया आपको ब्रू जनजाति का। ब्रू जनजाति के लोग जो है मीजो के साथ रहते आए हैं, ठीक है, और उन्हीं के साथ रहते आए हैं चकमा। मिजोरम में जो मैंने आपको आंकड़ा दिया, सतासी अठासी अठासी प्रतिशत जो ईसाई हैं और बारह प्रतिशत जो नहीं है, उनमें सारे के सारे लोग या तो चकमा हैं या ब्रू हैं। और चकमा वे हैं जो अपने आप को बौद्ध मानते हैं और ब्रू वो हैं जो अपने आप को हिंदू मानते हैं। वैसे ही आप असम में चले आइए तो असम में भी कई जनजातियां हैं जो जिन्होंने जिनमें से कुछ लोगों ने ईसाइयत को स्वीकार किया है, लेकिन अधिकतर ने नहीं किया है। इसका एकमात्र स्पष्ट कारण है, वो बहुत ही बढ़िया कारण है। कारण यह है कि जिसका धर्म संस्था का रूप ले लेता है उसका मतांतरण बहुत कठिन होता है। इस संस्था को आपको समझना पड़ेगा। संस्था का मतलब हुआ कि या तो आपके पास मंदिर हो, मूर्तियां हो, वहां आप नियमित रूप से जाएं, आपका समाज जाए, आपकी पहचान उस मंदिर उस संस्था से जुड़ जाए, फिर आपके पास ग्रंथ हो, उस ग्रंथ को आप अपनी छाती से लगाएं और लोगों को बताएं, आपके पास अनेक प्रतीक हो, अनेक चिन्ह हो, तो आपको उखाड़ने में, हटाने में सामने वाले को बड़ा समय लगेगा। यही कारण है कि जो मुख्य भूमि हिंदू है उनको ईसाई बनाना आप समझिए रेत से तेल निकालने के बराबर है, क्योंकि उनको ये कारण समझ में नहीं आता है कि मैं क्यों ईसा ईसाई ईसा के पीछे पीछे भागूं। तो जो भी समाज था, जैसे आपने जयंतिया का नाम लिया, तो शब्द से ही स्पष्ट है कि वहां पे जयंत होते थे, कोई नाम था, कहते हैं कि भगवान थे, उन्हीं के नाम पे जयंतिया हिल है और उसी के नाम पे जयंतिया समाज है। तो वो हिंदू धर्म के पहल के की ओर उन पे झुकाव था। मैं स्वयं वहां गया हुआ हूं, वहां आज भी मंदिर हैं, वहां हिंदी में लिखे हुए शब्द मिलेंगे आपको, बड़ा अच्छा लगेगा। हालांकि ये भी सच है कि बड़ी संख्या में ईसाई फिर भी लोग बन चुके हैं, लेकिन हाँ फिर भी लोग हिंदू हैं और हिंदू धर्म की तरफ झुकाव है। वैसे ही असम में जो एक समझौता हुआ है, आप जानते होंगे उसको, जो बड़ा नाम होता है, आ, क्या एक जनजाति है आ, जिसको जिसके जिसके साथ में, हाँ हाँ बोडो, बोडो जो जो जनजाति है उनमें क्या है कि वो आपको शिव भगवान को, भगवान शिव को वो मानते हैं और उसमें भगवान शिव को अनेक तरह से पूजते हैं।
बोडो बोडो बोडो।
और उसके पूजने में आपको इतना आश्चर्य लगा जान के कि हम आप उतने एग्रेसिव नहीं हो सकते जितने एग्रेसिव वो हैं। उनके लिए शिवलिंग का महत्व क्या है, आप उनको देखेंगे तो आप दंग रह जाएंगे। तो वो ये क्या था कि वो संस्था का रूप ले लिया, उन्होंने शिवलिंग बना दिया, उन्होंने मंदिर बना दिया। फिर भारत चूंकि हिंदू धर्म से जुड़े थे तो हमारे ही कुछ ग्रंथों को लेकर के थोड़ा सा कुछ आगे पीछे करके अपनी भाषा में गाने लगे, कीर्तन गाने लगे। लेकिन उन जनजातियों जहां पर सब कुछ मौखिक है, सब कुछ पारंपरिक है, एक पीढ़ी दूसरे पीढ़ी को मौखिक रूप से कुछ सौंपती है, तो वहां कुछ है नहीं। मतलब है नहीं से मेरा मतलब है टेंजिबल नहीं है, कोई ठोस पदार्थ नहीं है जिसको पकड़ के रह सके। यही यही बात झारखंड में भी, और मैंने अपनी अगली पुस्तक में उसका वर्णन किया है कि वहां पर एक धार्मिक स्थल है, जब जहां मैं गया देखने, सरकार ने लाखों रुपए खर्च किए हैं उसको बनाने के लिए, लेकिन वो क्या है, जब मैं वहां गया तो मुझे आश्चर्य हुआ। एक चारों ओर से बाउंड्री वॉल है, एक बरगद का पेड़ है और उस पेड़ के नीचे एक चबूतरा है। वो किसी खास समय में लोग जुटते हैं और वहां पे गीत गाते हैं, जो भगवान के गीत हैं, लेकिन कुछ है नहीं उनके पास। अब हमको या आपको अपनी जड़ से हटाना बड़ा कठिन है। हम गीता भी जानते हैं, महाभारत जानते हैं, हम तर्क कर सकते हैं, हम उसको रुला के मार देंगे तर्क करने लगेंगे तो। जैसे ईसाइयों का कहना यह है कि उनका अकेला गॉड जो है ईसा मसीह, वो जिंदा है, कोई कब्र से उठ गया था फिर मरा नहीं वो, तो वो बादल में कहीं लटका हुआ है। तो वो कहते हैं कि ours ours is a living God. लेकिन आप तर्क करने लग जाएंगे कि यार है तो दिखा तो मुझे। लेकिन वो बेचारे जनजाति जिनके पास में कुछ इस तरह का ठोस नहीं है, आधार नहीं है, उनके पास कोई विकल्प नहीं था, वो भोले भाले लोग थे, उनको बेवकूफ बनाया गया, मूर्ख बनाया गया। और ये ईसाई खुद भी कहते हैं कैसे उन्होंने मूर्ख बनाया। सबसे बड़ी बात तो यह है, मैंने अपनी पुस्तक में प्रमाण भी दिया है, वो खुल के कहते हैं कि हमने अरुणाचल में इसको ऐसे बेवकूफ बनाया, मिजोरम में ऐसे बेवकूफ बनाया, और तब जाकर के हमारे पीछे पीछे हो गए। तो उनके पास कोई विकल्प नहीं था। और जो भी संस्थानिक धर्म हो जाता है, संस्था जहां बन जाती है, वहां उसकी जड़ को उखाड़ना बहुत कठिन बात है, बहुत कठिन बात।